Hello class 10, कैसे हो आप सभी? स्वागत है आप सभी का मेरे साथ में। मेरा नाम है सुभद्रा माथनकर, आप सभी के साइंस टीचर। तो गाइस आज हम लोग कवर अप कर रहे हैं human eye and the colourful world. सबसे पहले बात बता देते हैं कि इस चैप्टर के अंदर हम लोग पढ़ेंगे human eye कैसे वर्क करता है। सेकेंडरी हम लोग समझेंगे कि अगर कोई फॉल्ट होता है आईज के अंदर तो कैसे निपटाते हैं उसको। फिर हम लोग समझेंगे कि हमारा जो Colourful World आप लोगों को जो इतना चीजें दिखाई पड़ता है उसके पीछे का रीजन क्या है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आपकी human eye के साथ में। Human eye basically nothing but आपको पता है कि कितना सेंसिटिव पार्ट होता है बॉडी का। सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि इसके बिना आप कोई भी विजन नहीं रख सकते, यानी कि आप देख ही नहीं पाओगे तो फिर क्या सोचोगे, है ना। तो human eye हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अगर आंखें नहीं रही तो क्या रहा, ठीक है। तो सिंपल सी बात है कि it is a natural optical instrument which is used to see the objects, ठीक है, by human beings. It is like a camera which has a lens and a screen system. So basically हमको ये बोलना चाहिए कि human eye की तरह कैमरा वर्क करता है, ना कि कैमरे की तरह human eye, क्योंकि ऑब्वियसली बात है नेचुरल जो लेंस होता है, एक्चुअली हमारी जो आई होती है उसमें नेचुरल लेंस होता है, ऑटो फोकस होता है, बहुत सारी चीज़ें होती है, जैसे कैमरे के अंदर होता है ऑटो फोकस। तो ये सारी चीज़ें यार नेचुरली आपके human eye में होती है एंड उसी की हमको विशेषताएं पढ़नी है, यानी कि जो क्वालिटीज है कि कहाँ से आया भाई इतना सारा प्रॉपर्टीज, उसको हम लोग समझेंगे। तो स्टार्ट करते हैं with the structure of eyes, ठीक है। तो आपकी जो आंखों का जो स्ट्रक्चर है उसको हम लोग समझने की कोशिश करते हैं कि स्ट्रक्चर कैसा होता है हमारी human eye का। तो सबको पता है कि एक बॉल होता है ना, आई बॉल्स हमारे पास में होती है। तो जो आईज की जो बॉल्स होती है वो बेसिकली बहुत सारी मसल्स से मिलकर बनती है और वो डिफरेंट डिफरेंट मसल्स होती है जो कि डिफरेंटली वर्क करती है, ठीक है। तो हमारी आईज के पास में बहुत सारी मसल्स होती है, उनको हमको पढ़ना है। सबसे पहले बात करते हैं आपके पास में जो मसल्स आईज की, वन बाय वन समझेंगे। तो आईज को हम लोग स्टार्ट करते हैं सबसे फ्रंट वाले भाग से, है ना। तो फ्रंट वाला भाग जो कहलाता है इसे हम लोग बोलते हैं कॉर्निया, यानी कि ये वाला हिस्सा, this part is called as cornea, जो कि सबसे आउटर लेयर होता है। ये टोटली ट्रांसपेरेंट मीडियम होता है कॉर्निया, एक तरीके से ट्रांसपेरेंट हमारे पास में बोल सकते हो कि मसल होती है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये होती है कि ये लाइट को पूरी तरीके से आने देती है। यस, इसका काम ही होता है कि मैक्स टू मैक्स लाइट जो है वो आए, ठीक है। फिर लाइट जब आती है तो उसके बाद हमारे पास जो सेकंड पार्ट आता है आँख का, वो होता है ये वाला, यानी कि हमारे पास में this part, ठीक है। तो ये जो पार्ट होता है इसके अंदर भरा होता है एक फ्लूइड या लिक्विड बोल सकते हो, जिसको हम लोग बोलते हैं एक्वियस ह्यूमर, ठीक है। तो ये जो होता है हमारे पास में जो आती है लाइट्स, उसके लिए बहुत ज्यादा जरूरी होता है कि यहाँ पे कुछ लिक्विड टाइप का चीज रहे। Then आपको पता है यहाँ पर हमारे पास में होती है पिपल, ठीक है। एंड फिर होता है हमारे पास में लेंस। तो हमारे पास जो देखो आई का जो लेंस है उसके सामने भी बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट मसल्स जो है वो क्या कर रही है, काम कर रही है। तो वन बाय वन हम लोग समझेंगे एंड फिर इमेज से समझेंगे कि यार इमेज में क्या है और कैसे वर्क करता है। सबसे पहला पार्ट है आपका कॉर्निया। तो कॉर्निया जो होती है एक थिन मेम्ब्रेन होती है which covers covers the eye trail, हमारी जो आंखों की ट्रेल्स है उसको कवर अप करती है। It acts like a lens which refract the light entering the eye. So basically क्या करती है हमारे पास में कि आंखों को, आंखों के अंदर आने के लिए लाइट को एक मीडियम प्रोवाइड करवाती है। आपको पता है कि हमारे चारों तरफ क्या पाया जाता है, हमारे चारों तरफ पाई जाती है एयर। तो एयर एक मीडियम है एंड जब हमारी आंखों में जा रहा है तो यार वो अनदर मीडियम में क्या हो रहा है, जा रहा है लाइट। तो बेसिकली एक मीडियम से दूसरी मीडियम में हमारे पास में लाइट क्या कर रहा है, ट्रैवल कर रहा है। तो ये क्या कर रही है, एक मीडियम प्रोवाइड करवा रही है जिससे लाइट जो है वो एंटर कर रहा है। ये ट्रांसपेरेंट होती है और ये अंदर जा करके हमारे पास में जो सेकंड पार्ट होता है पुपिल, उसके पास तक लाइट पहुंचा रही है, ठीक है। फिर आता है सेकेंडरी पार्ट जो कि हमारे पास में एक्वियस ह्यूमर है, जो कि यहाँ पे पाया जाता है। This is your aqueous humour जो कि यहाँ पे इस पार्ट में पाया जाता है। तो ये एक टाइप का फ्लूइड टाइप का होता है, ठीक है। तो it is a fluid which fills the space between cornea and eye lens, ठीक है। हमारे पास में जो लेंस होता है उसके और आपके जो कॉर्निया है उसके बीच का जो स्पेस होता है उसको फिलअप करने के लिए हम लोग इस फ्लूइड का यूज करते हैं, जो कि और ज्यादा हम कह सकते हैं रिफ्रैक्शन के लिए मीडियम प्रोवाइड करवाता है। बेसिकली इसका काम ही होता है मीडियम प्रोवाइड करवाना, ठीक है। Then हमारे पास में आती है थर्ड is pupil. तो प्यूपिल क्या होती क्या है यार, सबसे लॉजिकल चीज है। अगर आप लोगों ने कभी नोटिस करा होगा, हमारी आई के ना दो हिस्से होते हैं। अगर आप ध्यान से नोटिस करो, मैंने एक human eye बनाई हुई है। human eye के आप लोगों ने देखा होगा कि कुछ एक हिस्सा होता है this one and secondary was this. अगर आप लोगों ने कभी नोटिस करा होगा तो ये हमारे पास में इस तरीके से human eye होता है, ठीक है। तो ये आउटर वाला जो पार्ट होता है that is your cornea. Second आपके पास में जो इंटरफेस होता है वो होता है प्यूपिल का, and this is your iris. तो होता क्या है हमारे पास में जो आंखें होती हैं उसके अंदर के जो अंदर वाले पार्ट्स है उसमें प्यूपिल एंड आइरिस का बहुत बड़ा पार्ट होता है। यानी कि iris generally colour of eye भी हम लोग बोल सकते हैं कि जैसे किसी की आई ब्लू होती है, किसी की ब्राउन होती है, किसी की ब्लैक होती है, ठीक है। तो जो आई का कलर होता है वो भी आइरिस के द्वारा ही हमको पता चलता है कि यार हमारी आंखों का कलर किस साइज का है या किस टाइप का है, ठीक है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये होती है हमारे पास में कि प्यूपिल जो होता है ये एक होल होता है in the middle of iris through which light enters the eye. It controls the amount of light entering into the eye. So basically pupil का काम क्या होता है कि how much light हमको नीड होती है। एक बात बताइए, लाइट is what, energy. तो लाइट जब बहुत ज्यादा हमारी आंखों में जाती है तब हमारी आंखों के अंदर की जो मसल्स होती है उसको डैमेज कर सकती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप चिलचिलाती धूप में ऐसे सन के पर तरफ देखो है ना, धूप एकदम बिल्कुल खतरनाक तरीके से चिल चिल चला चिलचिला रही है और आप बिल्कुल चले गए सामने, तो जब चिलचिलाती धूप में आप बाहर जाते हो तो और आपकी नजरें पड़ती है धूप पे, तो आप डायरेक्ट आंखें नहीं मिला सकते। क्यों? क्योंकि जो सनलाइट होती है उसकी एनर्जी ज्यादा होती है। तो सनलाइट से जब आप कॉन्टैक्ट करोगे तो आपकी जो आंखों की जो पुपिल्स होती है ना, देखना वो बहुत सिकुड़ जाती है, यानी बिल्कुल ऐसे सिकुड़ जाती है ना। और उसका रीजन होता है कि आपके पास में पिपल जो होती है वो छोटी जाती है, जिसके कारण जो अमाउंट ऑफ लाइट हमको नीडेड होता है वो बिल्कुल कम हो जाता है, ठीक है। जब आप ज्यादा लाइट में प्रेजेंट होते हो तो आपकी पिपल बिल्कुल छोटी सी होती है, एंड जब लाइट कम होता है रादर देन, जैसे मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल कि आप किसी अंधेरे कमरे में हो या किसी डिम लाइट वाले कमरे में होते हो, तो डिम लाइट वाले कमरे में क्या होता है कि जो आपकी जो आइरिस होती है ना, उसकी जो पुपिल्स होती है वो उसको फैला देती है, ठीक है। तो पुपिल जो होती है वो बड़ी हो जाती है बिल्कुल आइरिस के इक्वल। तो आइरिस का काम क्या होता है, तो आइरिस जो होता है पुपिल को मैनेज करता है। बेसिकली पुपिल कितना एक, आ, मतलब बढ़ेगा साइज उसका, कितना छोटा होगा, इसको कंट्रोल करने का काम किसका होता है, आइरिस का होता है। तो आपके पास में it helps pupil to control the amount of light entering the eye by changing the size of the pupil. तो ये काम होता है किसका, आइरिस का। वो कहाँ पाई जाती है, आप लोग देखो, this is your iris. So basically जो आप लोग देख रहे हो this is your iris, जो कि हमारे पास में क्या कर रही है, पिपल का जो साइज होता है उसको क्या कर रही है, कंट्रोल कर रही है। इसके बाद में आपके पास आती है दूसरी मसल, ठीक है। Now look at this muscle जो कि लेंस से चिपकी हुई है। तो this is the secondary muscle जो कि हमको बहुत ज्यादा जानना जरूरी है, and this muscle is called ciliary muscles, ठीक है। तो सिलियरी मसल्स का वर्क क्या होता है, लेंस को संभालना। तो ये आपके पास में क्या है, आपका लेंस है, एंड now lens को संभालने का काम किसका होता है, सिलियरी मसल्स का। कहने का मतलब क्या है कि अगर आप लोग नॉर्मल लेंस की बात करते हो तो नॉर्मल लेंस का एक फिक्स्ड फोकस होता है। If you know you know कि नॉर्मल लेंस का फोकस जो है वो फिक्स्ड होता है, वो कभी चेंज नहीं कर सकते। But for human eye, human eye का एक फीचर होता है कि यार ये फोकस ऑटोमेटिकली चेंज कर सकता है with help of ciliary muscles, and that is the reason कि चाहे वस्तु कितनी ही दूर रखी हो, चाहे ऑब्जेक्ट आपका कहीं पे रखा हो, चांद में देखना हो ना आपको, कुछ स्पेशल चीज की नीड नहीं होती, आप इजीली चांद सितारे देख सकते हो, यानी कि आपकी जो नजर है वो दूर तक जा सकती है। उसका रीजन क्या होता है दूर तक जाने का? दूर तक जाने का रीजन यही होता है कि हमारी जो आंखों का जो लेंस होता है वो अपनी जो फोकस होता है उसको बहुत ज्यादा कम और बहुत बढ़ा भी सकता है। जितना बड़ा फोकस होगा उतनी दूर की चीजें हम लोग क्या कर सकते हैं, इजीली देख सकते हैं, ठीक है। तो ये एकमात्र रीजन होता है हमारे पास में कि यार जितना भी हमारे पास में ऑब्जेक्ट्स होते हैं उनको उनकी डिस्टेंस के हिसाब से हमारी जो आईज के लेंस होते हैं वो क्या करते हैं, अपनी जो फोकल लेंथ होते हैं उनको बार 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 चेंज करते हैं with help of ciliary muscles, ठीक है। तो लेंस क्या होता है, लेंस के अंदर भी बहुत ही तगड़ी चीज होती है कि हमारा जो आई का लेंस होता है बेटा उसमें सिर्फ एक मीडियम नहीं होता, मल्टीपल डिफरेंट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के मीडियम होते हैं जो कि बाहर से अंदर जाने पर डेंस होते जाते हैं। जितना ज्यादा मीडियम आपका अंदर जाता जाता है उतना ज्यादा डेंस मीडियम होते चला जाता है। ये लेंस की स्पेशलिटी होती है कि हमारा लेंस भी different type of refractive index से बड़ा होता है। आप लोग देखो, अगर आप आई को ध्यान से नोटिस करो कि जैसे जैसे हम लोग अंदर जा रहे हैं तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो है वो धीरे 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 इंक्रीज हो रहा है, ताकि लाइट जो है वो आए और प्रॉपर जो इसका इमेज है वो कहाँ पर फॉर्म हो, वो फॉर्म हो इस लेयर पे जिसे हम लोग बोलते हैं retina. This is also a muscle जहां पर आपके फोटो रिसेप्टर्स होते हैं। फोटो रिसेप्टर्स क्या करते हैं, जो लाइट एनर्जी को एब्जॉर्ब करते हैं एंड उनकी एनर्जी के हिसाब से आपकी जो मसल्स होती है जो कि माइंड से कनेक्टेड होती है, जिसे हम लोग बोलते हैं ऑप्टिक नर्व, उसको सेंड करती है। मतलब समझ रहे हो कि all thing is going through, how it is going through, कि लाइट आई, आई से हमारे पास में जो लेंस है उससे क्या हुआ कि जो लाइट आया वो इमेज फॉर्म कर रहा है, इमेज फॉर्म हो रहा है कहाँ पर, रेटिना पर। तो ये टोटल आपका रेटिना होता है, ये आपका क्या होता है, टोटल आपका पूरा का पूरा रेटिना है, इस पर आपकी इमेज फॉर्म हो रही है। इमेज फॉर्म होकर के जो सिग्नल्स है वो कहाँ जा रहे हैं, वो सिग्नल्स आपके पास में बेसिकली लाइट सिग्नल्स होते हैं ना, यानी कि हमारे पास में जो सिग्नल्स होते हैं वो किस फॉर्म में होते हैं, वो होते हैं जनरली आपके लाइट एनर्जी के फॉर्म में, ठीक है। तो लाइट एनर्जी से इलेक्ट्रिकल एनर्जी में आपके पास में ऑप्टिक नर्व्स में क्या होता है, सिग्नल कन्वर्ट होते हैं। मतलब देख रहे हो हमारी आंख के अंदर कितनी सारी फंक्शनैलिटीज हो रही है, ठीक है। तो पहले सिग्नल्स आए कि हमारे पास में इमेज फॉर्म हुआ है, ऑप्टिक नर्व से वो कहाँ गए, वो optic nerve basically electrical, uh, messages को ट्रांसफर करती है हमारी, अ, अ, आई से माइंड तक के। तो माइंड में कैसे, कैसे जा रहे हैं, with help of optic nerves. और ऑप्टिक नर्व्स क्या कर रही है, बेसिकली यहाँ के जो हमारे लाइट एनर्जी है उसको एक्सट्रैक्ट करके बेसिकली कन्वर्ट कर रही है किसमें, इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में। और फिर हमारा जो माइंड होता है वो इमेज को सीधा करके भेजता है। यस, ये जो इमेज बनती है रियल इमेज हमेशा फॉर्म होगी। हमारा जो माइंड होता है वो क्या करता है, उसको हमेशा इमेज को सीधा करके समझाता है, यानी बहुत ज्यादा मेहनत होती है हमारी आंखों के द्वारा। तो ये एक बहुत ही सेंसिटिव पार्ट होता है पूरे के पूरे बॉडी का। चलिए समझने की बात करते हैं आगे। तो आई लेंस बेसिकली क्या होता है, it is a convex lens made of a transparent and flexible jelly like material. Its curvature can be adjusted with the help of ciliary muscles. Ciliary muscles क्या होती हैं? These are the muscles which are attached to the eye lens and can ma-, modify the shape of eye lens, which leads to the variation in the focal length. Focal length change होगी तो इमेज का जो बच्चा बनने वाला जो इमेज होगा वो ऑब्वियसली वो भी चेंज करेगा, नो डाउट इन that. ठीक है, रेटिना की बात कर लेते हैं। रेटिना जो होता है वो एक बिल्कुल स्क्रीन की तरह होता है, स्क्रीन जिसके ऊपर इमेज फॉर्म होती है। और हमारे पास में जो, अ, जितनी भी इमेज फॉर्म होती है वो जनरली कह सकते हैं कि रियल इमेजेस ही फॉर्म होती है रेटिना के ऊपर। तो it is a light sensitive screen inside the eye on which image is formed. It contains rods and cones. This is नई न्यू थिंग. ये जो रॉड्स एंड कोन्स क्या होता है बेसिकली, ये एक photo, uh, this are kind of photo receptors, ठीक है। तो रॉड्स एंड कोन्स की फंक्शनैलिटी डिफरेंट होती है, दोनों डिफरेंट तरीके से वर्क करते हैं। एक जो होता है आपके पास में वो ब्राइटनेस को मेंटेन करता है कि आपके पास में जो इमेज है वो कितना ज्यादा ब्राइट है, या फिर हम बोल सकते हैं कि, अ, शार्पनेस कितनी है इमेज की, ठीक है। जैसे कि कोई इमेज बहुत धुंधला सा बनता है, कोई इमेज बहुत शार्प बनता है, तो उसको डिसाइड करने का काम होता है एक का, और एक का काम होता है कि कलर्स क्या है। एक कलर्स को रिसेप्ट करता है और एक जो होता है वो क्या करता है, वो एक ब्राइटनेस को मेंटेन करता है। तो दो चीजें होती है आपके पास में रॉड्स एंड कोन्स में जो कि रेटिना पे होते हैं, तो इनको हम लोग बोलते हैं फोटो रिसेप्टर सेल्स, ठीक है। तो ये आपके पास में होती है सेल्स काइंड ऑफ, ठीक है, जो कि इमेजेस को मेंटेन करती है कि इमेज कैसा होगा इसका और इमेज के पास में कैसा कलर है, इमेज किस कलर की होती है। बेसिकली आरजीबी फॉर्म में होता है वो, हम लोग पढ़ेंगे आगे। अभी जब कलर ब्लाइंडनेस पढ़ेंगे इस टॉपिक में आगे तो हम इसको भी कवर अप करेंगे वहीं पर, ठीक है। So don't worry about it. But yes, retina के पास में हमारे पास इमेज फॉर्म होता है। इमेज जो होता है वो लाइट एनर्जी के फॉर्म में होता है of course, and then light energy is converted into the electrical energy on the retina, ठीक है। फिर बात करते हैं ऑप्टिक नर्व्स। तो ये क्या करती है, these are the nerves which uh, take the image to the brain in form of electrical signals, ठीक है। चलिए, now this was your eye का प्रॉपर जितने इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं उनको हम लोगों ने समझ लिया। अब हमें क्या समझना है, that is how it works. So basically light ray coming from the object to be seen enter the eye through pupil and fall on the eye lens. The eye lens being convex form a, re-, a real and inverted. याद रखना always real and inverted image बनेगा, अगर नहीं बन रहा है तो आपको इमेज कभी दिखेगा ही नहीं। On the retina, the light sensitive cell of the retina gets activated upon illumination and generate electrical signals. These signals are sent to the brain via optic nerves. The brain interprets uh, these signals and finally gives rise to the sensation of vision. ठीक है, तो इतना पूरा फंक्शनैलिटी होता है आपके पास में। जब आप किसी भी ऑब्जेक्ट को देखते हो तो ऑब्जेक्ट का इमेज फॉर्म होना एंड सिग्नल्स को रिसीव करना, और ये बहुत कम टाइम में होता है। समझो कि इतनी सारी चीजें हो रही है हमारे आंखों के अंदर एंड उसका टाइम पीरियड बहुत कम होता है, ठीक है। तो उसको भी हम लोग जानेंगे, ठीक है। तो this are, this is a working of human eye. तो इस तरीके से हमारी जो आंखें होती है वो काम करती है। अब इसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जो रोल प्ले होता है पावर ऑफ अकोमोडेशन। तो ये क्या होता है इसके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। तो बेसिकली हम लोगों ने एक चीज नोटिस करी कि जो आपका वो होता है, क्या बोलते हैं, आपका जो लेंस होता है वो फोकल लेंथ को चेंज कर सकता है ऑब्जेक्ट के डिस्टेंस के हिसाब से। अगर ऑब्जेक्ट बहुत बहुत दूर रखा हुआ है, if you can imagine बहुत दूर ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, तो ऑब्जेक्ट ज़्यादा दूर रखा है तो ऑफकोर्स हमको नीड बढ़ती है थोड़े बड़े वाले लेंस की, है ना। वहां पे हमको चाहिए होता है कि यार कोई लेंस मिल जाए जहां से हमारे पास में जो इमेज है प्रॉपर फॉर्म हो जाए। जैसे चांद सितारों को देख रहे हो आप लोग, तारे देख रहे हो, तारे बहुत दूर है हमारे पास, तारे बहुत बहुत दूर होते हैं, तो यार उनके जो इतने दूर तारे उसकी भी इमेज हमारे पास में प्रॉपर क्या बन रही है, हमारे आंखों के रेटिना पे बनती है। तो उसके लिए फोकल लेंथ बढ़ानी पड़ेगी, ऑब्वियस सी बात है ना। इतना बड़ा फोकल लेंथ होगा तभी तो आने वाली लाइट रेज जो है फोकस पे क्या होगी, इकट्ठी होगी। तो ये सारे काम भी कौन करता है आपके पास में, आपकी सिलरी मसल्स करती है। तो सिलरी मसल्स जो है वो हेल्प करती है लेंस को या तो फैलाने के लिए या फिर उसको सिकुड़वा, बिल्कुल सिकोड़ने के लिए। तो इन दोनों ही फंक्शनैलिटी के कारण इसको हम लोग बोलते हैं पावर ऑफ अकोमोडेशन। तो ability of eye lens to adjust the focus of lens with object distance, यहाँ पे लिख देना इसको विथ Object distance is called power of accommodation. The image of the object at a different distance from eye are brought to focus on the retina by changing the focal length of the eye lens, which is a co-, composed of fibrous jelly-like material, can be modified to some extent by ciliary muscles. ठीक है, it can be modified. ठीक है, now जो सबसे important part आता है इसका, that is near and far point. अब ये क्या चीज होती है, चलो इसको एक एग्जाम्पल देती हूँ। आप लोग कितनी दूर तक देख सकते हो, मैक्सिमम आपका जो एवरेज है वो, और कितने पास की चीजों को आप क्लियर देख सकते हो। यानी अगर आपकी आई जो है वो इमेज फॉर्म कर रही है तो वो किस डिस्टेंस तक के इमेज फॉर्म कर सकती है, सबसे नजदीक या सबसे दूर। दो ही ऑप्शन हो गए, या तो बहुत पास या तो बहुत दूर। तो कितना दूर तक का प्रॉपर इमेज बनेगा और कितने पास तक की जो ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस है उसका इमेज बनेगा। तो ये जो डिस्टेंस की बात कर रहे हैं that are called near and far point. Near point जो होता है वो पॉइंट है जहां पे minimum, this is a minimum distance जो कि हमारी आंखों के लिए नीडेड होती है, जिसपे परफेक्ट इमेज बनेगा एंड उसके बाद इमेज की जो क्वालिटी होती है वो डिग्रेड होने लगती है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप लोगों ने देखा होगा कि हम किसी भी ऑब्जेक्ट को अगर आंखों के बिल्कुल सामने रखते हैं तो क्लियरली हम उसको नहीं देख सकते, हमारी माइंड्स, हमारी आंखों पे बहुत प्रेशर पड़ता है जब हम किसी भी ऑब्जेक्ट को बहुत पास में ला करके देखते हैं। If you can, uh, like, uh, do that, तो एक काम करो, अपनी कॉपी किताब को अपनी आंखों के बिल्कुल सामने रखो, सामने मतलब एकदम चिपका के रखो ऐसे, एंड you will find कि हमारे पास जो इमेजेस फॉर्म हो रही है वो बहुत ब्लर सी इमेजेस फॉर्म हो रही है। तो इतनी ब्लर इमेजेस फॉर्म होने के पीछे का रीजन क्या होता है, and that reason is because the near point and the far point. तो नियर पॉइंट वो मिनिमम डिस्टेंस होती है जो कि आपकी आईज को नीड होती है एक ऑब्जेक्ट को प्रॉपरली सीन करने के लिए, एंड फार पॉइंट आपका वो डिस्टेंस होता है जिसपे आप मैक्सिमम किसी भी ऑब्जेक्ट को देख सकते हो। तो if you can, uh, define it like, तो आप बोल सकते हो कि the nearest point at which small object can be seen distinctly by the eye is called near point. For normal eye it is about 25 centimeter and it is denoted by D symbol. So basically क्या होता है हमारे पास में कि हमारा जो नियर पॉइंट होता है वो फॉर हेल्दी आईज 25 सेंटीमीटर होता है। इसका मतलब क्या होता है कि, अ, लाइक आपकी आंखों के सामने अगर आप 25 सेंटीमीटर पे एक ऑब्जेक्ट रखते हो, लगभग इतना ही पड़ेगा वो, 25 सेंटीमीटर मीन्स इतना ही होगा, तो आप बहुत अच्छी इमेज बना सकते हो आपके रेटिना पर। बट अगर आपने ऑब्जेक्ट को पास में लाया तो you will feel कि आपके माइंड में आपकी जो आंखें है उसके ऊपर लगने वाला फोर्स जो है इंक्रीज हो रहा है। मैंने और पास में लाया, you will feel more pressure on your eyes, और पास में लाया और उसको आप क्लियर देखने की कोशिश करोगे, you will feel more pressure. तो इसको हम लोग बोलते हैं कि यार जितने पास में लेकर जाओगे हमारी आंखों को उतना ज्यादा प्रॉब्लम होता है। इसलिए लोग बोलते हैं कि टीवी पास से मत देखा करो वरना आंखें खराब हो जाएगी। कुछ लोग मोबाइल बिल्कुल ऐसे घुसा के देखते हैं, तो वही रीजन होता है। टीचर लोग मना क्यों करते हैं, क्योंकि everyone should know about कि नियर पॉइंट is like इतना होता है, 25 सेंटीमीटर is like लगभग लाइक this, तो आप इतने दूरी पर, इतने डिस्टेंस पर आप इजीली मोबाइल चला सकते हो, इतने ही डिस्टेंस पे आप इजीली पढ़ाई कर सकते हो। That is the best angle, ठीक है, जिस पर आप अपने आंखों को बिना हार्म किए देख सकते हो किसी भी ऑब्जेक्ट को, ठीक है। तो this is your near point. तो बेसिकली जैसे आप देख सकते हो यहाँ पर, तो ये बेसिकली सेफेस्ट डिस्टेंस होता है नियर पॉइंट। तो आपकी आंखों से लेकर के जो भी आपके ऑब्जेक्ट होता है उनके बीच का जो minimum distance should be like this यहाँ पर, ठीक है। तो this is your near point. देखो this is your 25 centimetre, ये आपकी आईज है। तो यहाँ से मैंने मेजरमेंट करना स्टार्ट किया है, from here to there this is your 25 centimetre, ठीक है, लगभग यहाँ तक के आपका 25 सेंटीमीटर है। एंड this 25 centimetre जो है वो आपको क्या कर रहा है, हेल्प कर रहा है। तो आप देख सकते हो कि ये जो भैया है इन्होंने अपनी जो कीबोर्ड है उसको कहाँ रखा हुआ है, 25 सेंटीमीटर ट्राई करने की कोशिश करी। तो this is the minimum distance. यहाँ पर आप ऑब्जेक्ट को रखिए या इसके बाद रखिए, आपको कभी प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन अगर आप बहुत पास में अपने ऑब्जेक्ट को रखते हो, बिल्कुल आपने स्क्रीन को यहीं पर रख दिया, यहाँ पे आपने अपनी स्क्रीन रखी हुई है और आप देख के चला रहे हो, तो ऑफकोर्स नियर फ्यूचर आपकी जो आईज होती है वो डैमेज होना स्टार्ट हो जाती है। सो डोंट do that. तो नियर पॉइंट आपको 25 सेंटीमीटर होता है, सेफेस्ट डिस्टेंस है और इससे आपकी आंखें लंबे टाइम तक के खराब नहीं होगी। नेक्स्ट अब बात करते हैं फार पॉइंट की। तो फार पॉइंट क्या होता है? The farthest point up to which our eye can see objects clearly without any strain on the eye is called the far point. For a person with normal vision the far point is at infinity. That means infinity पे जो प्रेजेंट स्टार्स होते हैं, जो प्लैनेट्स होते हैं, हम लोग इजीली सी कर सकते हैं। आपका जो मून है आप उसको इजीली देख सकते हो विदाउट एनी प्रॉब्लम। और इसको हम लोग बोलते हैं हमारा फारदेस्ट पॉइंट। तो फार जितना होगा, जितना दूर होगा, उसको हम क्लियरली देख सकते हैं। तो हम लोग देख सकते हैं कि जो दूर रखे हुए ऑब्जेक्ट भी होते हैं उनको हम आसानी से देख सकते हैं, ठीक है। तो हम बोलते हैं कि यार वो हमारी आंखों के लिए एट इन्फिनिटी पे है। तो फार पॉइंट कहाँ होगा? एट इन्फिनिटी होगा, वो पास में होगा क्या? नहीं। दैट इज द रीजन कि जो फारदेस्ट पॉइंट होता है वो कहाँ पर होता है? वो इन्फिनिटी पे होता है। और जब भी किसी को आंखों में डिफेक्ट होता है, प्रॉब्लम होता है, उनकी यही जो near point and far point होते हैं वो बिगड़ जाते हैं, वही उसमें दिक्कत होता है। And that is the reason उनको दिखाई नहीं पड़ता है, ब्लर दिखाई पड़ता है ना। कुछ बोलते हैं कि हमको दूर की चीजें दिखाई नहीं पड़ती है, कुछ बोलते हैं हमको पास की चीजें दिखाई नहीं पड़ती। रीजन ही होता है कि उनका जो नियर पॉइंट है, फार पॉइंट होता है वो चेंज हो जाता है। और जब ऐसा चेंजेस होते हैं तो ऑब्वियसली बात है वो देख नहीं पाते। चलिए तो अब समझते हैं थोड़ा सा आगे कुछ कुछ चीजें हमको इसमें और अंडरस्टैंड करनी है। दैट is कि with advancing age the power of accommodation of eye decreases at the eye lens gradually loses its flexibility. For most of the old persons जो एज होती है उनके लाइक 60 के आसपास अपनी आंखों के जो विजन्स होते हैं वो धीमे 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 खोने लगते हैं। उसके पीछे रीजन होता है उनकी सिलियरी मसल्स जो होती है वो धीरे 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 शिथिल हो जाती है। शिथिल मतलब कि बहुत ज्यादा लूज सी हो जाती है, वो उतना अच्छे से फंक्शनैलिटी नहीं परफॉर्म कर पाती जैसे कि एक हेल्दी आई ने करना चाहिए। That is the reason कि आप लोगों ने बड़े बुजुर्गों में अक्सर ये शिकायत देखी होती है कि उनकी जो आंखें हैं वो धीरे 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 देखना कम कर देती है, बंद कर देती है, ठीक है। The near point is about 200 centimetre पहुंच जाता है, मतलब 20 सेंटीमीटर के आसपास पहुंच जाता है, एंड सॉरी मतलब 200 सेंटीमीटर पे पहुंच जाता है। And corrective glasses are needed to see the near by objects. तो वही चीज हो जाता है बच्चा कि चाहे वो नियर बाय ऑब्जेक्ट्स हो, चाहे वो बहुत दूर के ऑब्जेक्ट्स हो, उनको देखने के लिए कुछ लोगों को लेंसेज की नीड पड़ती है, and that is the reason वो चश्मा लगाते हैं, ठीक है। तो वही चीज हमको लोगों को समझना है, ठीक है। आइए तो अब बात करते हैं lead least distance of distinct vision क्या होती है। तो minimum distance of an object from eye at which it can be seen most clearly and distinctly without any strain on the eye, it is called the least distance of distance of distinct vision. ठीक है, for a person with normal vision it is about 25 centimeter and it is represented by the symbol D. ठीक है, the least distance of the distinct vision is 25 centimeter. तो ये तो पता ही होना चाहिए आपको, ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछते हैं कि क्या होती है हमारे पास में लीस्ट डिस्टेंस या नियर पॉइंट का जो वैल्यू होता है, डिस्टेंस कितना होता है इसे, तो ये क्वेश्चन एग्जाम में अक्सर आता है, तो you should know about it, it should be 25 centimetre. समझ गए? आगे बढ़े जी, चलिए on the next persistence of the vision. अब ये इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है हमारे पास में कि हमारी जो आंखें होती है वो कितने टाइम तक इमेज बना के, या हमारा जो रेटिना होता है उस पर इमेज कितने टाइम पीरियड के लिए होता है। तो it is the time for which the sensation of an object continue in the eye, it is about one sixteenth of the second. मतलब कि आप सोचो हमारे माइंड में कितने ज्यादा तेजी से प्रोसेस हो रहा है, यानी कि आप सामने खड़े हो या आपके सामने ऑब्जेक्ट है, आप इमेज बना रहे हो एंड आंखों पे वो इमेज का टाइमिंग कितना है, one sixteenth of the second, यानी कि एक सेकेंड का सोलवा हिस्सा, उतने ही टाइम तक आप अपनी आंखों के जो इमेजेस है वो देख पा रहे हो। यानी कि अगर मैंने मान लीजिए मैंने कहीं नजरें घुमाई एंड मैंने कोई ऑब्जेक्ट देखा, तो वो ऑब्जेक्ट का जो सेंसेशन है मेरी मसल्स को कितनी देर तक रहेगा, one by sixteenth of second तक रहेगा, जो कि बहुत कम टाइम है, ठीक है। तो ये कहलाता है आपके पास में परसिस्टेंस ऑफ विजन। ओके, चलिए बात करते हैं बच्चा एक और इशू जो कि आंखों के साथ में आता है, that is colour blindness. अब कलर ब्लाइंडनेस समझने के पहले हमें समझना पड़ेगा आई का जो संरचना होता है यानी स्ट्रक्चर होता है उसको। तो मैंने आपको बताया कि हमारे पास जो आई होती है उसका रेटिना होता है एंड रेटिना के ऊपर फोटो रिसेप्टर सेल्स होती है जो कि इमेज फॉर्मेशन के लिए जिम्मेदार होती है। अब आपके पास में जो फोटो रिसेप्टर सेल होती है उसमें मोस्टली होते हैं रॉड्स एंड कोन्स। तो जो कोन होते हैं वो डिटेक्ट करते हैं किसको, बेसिकली कलर्स को। तो जो कोन होते हैं that are for colours, आप लोग यहाँ पर देख सकते हो ऑन this कि जो कोन होते हैं, कोन क्या करता है, कोन जो होते हैं, कोन सेल्स, वो कलर्स को डिटेक्ट करते हैं। रॉड सेल्स का काम होता है ब्राइटनेस को मेंटेन करना या sharpness of the image maintain करना। तो कोन सेल्स जो होती है वो आरजीबी में होती है, आप लोग देख सकते हो द प्राइमरी कलर हमारे पास में होते हैं, नेचर के प्राइमरी कलर होते हैं आरजीबी, यानी कि red, blue and green, these are the basic colour जो कि नेचर में प्रेजेंट होते हैं आरजीबी, ठीक है। एंड आरजीबी को ही हमारे पास में जो हमारी आई होती है वो बेस्ट, अ, क्या करती है, डिटेक्ट करती है। और जो भी कॉम्बिनेशन, जो मिलियंस ऑफ कॉम्बिनेशन होते हैं वो इनके कॉम्बिनेशन से, बार बार के जो कॉम्बिनेशन होता है उनसे हमें डिफरेंट टाइप ऑफ कलर मिलते हैं। तो these are our primary colour RGB, ठीक है, red, green and blue, these are our primary colours. ये एग्जाम में अगर आया तो कंफ्यूज मत होना कि आरजीबी क्या होता है। RGB are the primary colour, red, green and blue. तो मैंने बोला कि जो रॉड सेल्स होती है वो ब्राइटनेस एंड कोन सेल्स जो होती है वो कलर्स को डिटेक्ट करती है। Now point क्या होता है कि कई बार हमारी जो कोन सेल्स होती है वो एक्टिवली वर्क नहीं करती है ना। तो जैसे हमारे पास में जितने number of healthy cone cells होगा उतना अच्छा आपका विजन होगा। कहने का मतलब जितने अच्छे आप लोगों के cone cells and rod cells होंगे उतनी क्लियर इमेज बनेगी, जितने ज्यादा मसल्स होंगे उतनी क्लियर इमेज बनेगी। बट कुछ लोगों की प्रॉब्लम होती है कि जो उनके फोटो रिसेप्टर्स होते हैं थोड़े से खराब होते हैं। खराब इन द सेंस कि उनके जो working of cone cells and rod cells होता है वो प्रॉपर तरीके से वर्क नहीं कर पाता, उनके जो फोटो रिसेप्टर्स होते हैं वो प्रॉपर तरीके से रिसेप्ट नहीं कर पाते एंड उसके कारण उनको कलर ब्लाइंडनेस हो जाती है, यानी कि कॉम्बिनेशन ऑफ कलर जो है वो प्रॉपर तरीके से नहीं हो पाता। किसी में रेड सेल्स को डिटेक्ट करने की प्रॉब्लम होती है, किसी में ग्रीन को डिटेक्ट करने की प्रॉब्लम होती है और किसी में ब्लू को डिटेक्ट करने की प्रॉब्लम होती है। तो इसके कारण उनके अंदर क्या जाता है, कलर ब्लाइंडनेस आ जाता है। एंड कलर ब्लाइंडनेस जो होता है वो मोस्टली देखा जाए मेल्स में ज्यादा होता है, बिकॉज मेल्स के पास में जो नंबर ऑफ फोटो रिसेप्टर्स है वो फीमेल्स की तुलना में काफी कम होते हैं। And that is the reason कि फीमेल्स जो है वो मल्टीपल कलर को डिफरेंशिएट कर सकती है, बट फॉर मेन कुछ कलर जो होते हैं वो सेम ही दिखाई पड़ता है ना। दैट इज द रीजन कि लड़कियों को रेड चिली और नॉर्मल चिली रेड, मतलब चिली रेड लिपस्टिक एंड जो पिंक लिपस्टिक होती है उसमें प्रॉपर डिफरेंस समझ में आता है, बट फॉर द बॉयज दोनों कलर सेम ही होते हैं। रीजन क्या है उसका, क्योंकि बॉयज के लिए यार इतने फोटो रिसेप्टर्स है ही नहीं, उसमें उनकी गलती है ही नहीं, ठीक है। और हमारे पास में सेंस है नंबर ऑफ एक्स्ट्रा कलर्स के, हमारे पास बहुत ज्यादा फोटो रिसेप्टर्स होते हैं तो we can easily see different and also can differentiate the different colour, but for the men's ये पॉसिबल नहीं हो पाता।
इसलिए जनरली मेल्स जो होते हैं वो कलर ब्लाइंड्स होते हैं। And also for animals, animals भी कुछ स्पेसिफिक कलर्स को ही डिटेक्ट कर सकते हैं, लाइक फॉर डॉग्स हो गया, ठीक है। तो डॉग्स के लिए जनरली ऐसा बोलता है कि वो ब्लैक एंड वाइट इमेजेस चलती है उनकी, एंड वो मोस्टली चीज़ों को अलग अलग तरीके से डिटेक्ट, यानी कि कोई हर कोई जो जानवर होता है वो प्रॉपर क्लियर इमेज नहीं देख सकते। यानी जैसे हम लोग कलरफुल वर्ड को देख रहे हैं, ज़रूरी नहीं है कि हर कोई जानवर जो होता है वो कलरफुल वर्ड ही देख रहा हो, क्योंकि हर किसी जानवर की जो आई होती है उसमें फोटो रिसेप्टर्स जो है वो डिफरेंट वर्क करते हैं एंड उसके हिसाब से वो कलर को क्या करते हैं, डिटेक्ट करते हैं, ठीक है। तो यानी कि एनिमल्स में डिफरेंट हो सकता है, आ, किसी बर्ड में डिफरेंट हो सकता है, ह्यूमन के लिए डिफरेंट हो सकता है, ठीक है। तो हर किसी के लिए सेम ऑब्जेक्ट का कलर जो है वो वेरी कर सकता है because of that photo receptors cells, ठीक है। अब थोड़ा हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। The retina of our eye has a large number of uh, light sensitive cells having shapes of rods and cones. The rod shaped cells respond to the intensity of light which different uh, of the brightness and darkness, whereas the cone cells जो है वो रिस्पॉन्ड करती है कलर को। In dim light rod cell sensitive but cone cells are only bright, ठीक है। Cone are sensitive to the red, green and blue colour of light to different extent. Due to genetic disorder, some person do not possess some cone-shaped cells that respond to certain specific colors only. Such as person cannot distinguish between certain colors but can see well otherwise. Such as person are said to have color blindness. Driving license are generally not issued to the person having color blindness. तो ये जनरल नॉलेज की चीज़ है। तो बेसिकली आप लोग देख सकते हो कि कलर जो ब्लाइंडनेस होती है वो कितनी इशू आपके लिए क्रिएट कर सकती है। If you are colour blinded तो भाई लाइसेंस नहीं ले सकते तुम, है ना, बहुत बड़ी प्रॉब्लम है ये तो। खैर तुम्हारी उम्र नहीं है वैसे लाइसेंस लेने वाली, अगर तुम दसवीं में हो तो, ठीक है। बट हाँ, एक टाइम के बाद में अगर ये प्रॉब्लम होता है तो लाइसेंस लेने में प्रॉब्लम होगा, ठीक है। चलिए नाउ आगे बढ़ते हैं। अब हमारे पास में हम समझना है defect of vision and their correction. ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एग्जाम में कई बार यहाँ से क्वेश्चन आते हैं, तो you should know about it. तो हम लोगों ने पढ़ा हुआ है कि यार हमारी जो आई है उसके जो लेंस होते हैं अगर प्रॉपरली फंक्शन कर रहे हैं तो कोई इशू नहीं, बट अगर फंक्शन में कुछ इशू हुआ तो बहुत बड़ा दिक्कत हो जाता है। तो that is the reason कि हमें समझना है defect of vision and their correction. तो चलिए वन बाय वन हम लोग समझते हैं डिफेक्ट ऑफ विजन क्या होता है। तो चलिए समझते हैं बच्चा कि हमारे पास में जो डिफेक्ट्स होते हैं वो कितने टाइप के होते हैं, कैसे क्या है, चलो फटाफट से देख लेते हैं। सबसे पहली चीज बात करते हैं यार, अपने पास में जो डिफेक्ट होते हैं वो ड्यू टू सम रीजन हो जाते हैं, लाइक लेंस में कुछ प्रॉब्लम हो गई है ना, या फिर हमारे पास में हो सकता है कई बार हमारी जो मसल्स होती है वो प्रॉपर तरीके से फोकस नहीं कर पाती। बहुत सारे रीजन हो सकते हैं आपके किसी भी टाइप के डिफेक्ट के लिए। तो जो हम लोगों ने कैटेगराइज करे वो तीन से चार टाइप में कैटेगराइज करे हैं डिफेक्ट्स को। पहला डिफेक्ट जो है वो है मायोपिया। क्या होता है चलिए जान लेते हैं। मायोपिया को हम दूसरा नाम भी लेते हैं जिसको हम बोलते हैं शॉर्ट साइटनेस, यानी कि जिसको बोलते हैं कि यार दूर का दिखाई नहीं पड़ता। यस, इनको दूर का दिखाई नहीं पड़ता। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, शॉर्ट, यानी कि लिखा हुआ है कि शॉर्ट साइटनेस है इसको, लेकिन इनको दूर का नहीं दिखता, यानी कि दूर के अंधे होते हैं। कहा के ये दूर के अंधे होते हैं, जबकि जो आपके पास में लॉन्ग साइट नाइट्स होता है ये क्या होता है, पास के अंधे होते हैं ना। ऐसे याद रखो, दूर का अंधा पास का अंधा, तो ऐसे याद रखोगे तो आपको पता रहेगा। बच्चे अक्सर यहीं पे कंफ्यूज होते हैं। Then हम लोग बात करते हैं आपके पास में प्रेसबायोपिया एंड एस्टिग्मेटिज्म की, तो इन दोनों का भी डिफरेंट फिनोमेना होता है। तो चलिए एक एक करके डिटेल में ही समझ लेते हैं कि यार ये है क्या। मायोपिया बेसिकली होता है क्योंकि जब मान लीजिए मेरे पास में ये आई लेंस है, है ना, ये आपका आई लेंस है, ये आपकी आई हो गई, मान लीजिए आपकी आंखें हैं, सुंदर सुंदर सी दो आंखें, ठीक है। तो आने वाली लाइट रेज जनरली मान लीजिए आपके पास में बहुत दूर रखा ऑब्जेक्ट है ना, तो जनरली हमारे पास में जो दूर रखा हुआ ऑब्जेक्ट होता है उनसे आने वाली जो लाइट रेज होती है ना, मान लीजिए लाइट रेज है और ये आई, तो लेंस से टकराने के बाद या लेंस से गुजरने के बाद जनरली ये जाकर के रेटिना पे क्या करते हैं, इमेज को फॉर्म करते हैं इस पॉइंट पर, ठीक है। तो ये आपके पास में रेटिना पे इमेज फॉर्म क्या करते हैं, फॉर्म करते हैं। बट वेनेवर आपको मायोपी का, मायोपिया का इशू होता है तो जनरली क्या होता है, जब लेंस थोड़ा मोटा हो जाता है, लेंस क्या होता है जब थोड़ा मोटा होता है, मुझे बताइए मोटे लेंस का जो फोकल लेंथ होता है वो आगे की ओर खसक जाता है। होता है ना ऐसा कि जो मोटे लेंस होते हैं, मान लीजिए आपका लेंस जो है थोड़ा मोटा हो गया इस तरीके से, जो आपको ऑरेंज कलर का दिख रहा है ये लेंस की मोटाई है, तो लेंस जब मोटा हो जाता है that time आने वाली लाइट रेज जो होती है वो इस तरीके से जो आने वाली लाइट रेज होती है वो क्या करेगी, वो पहले ही मर्ज हो जाएगी, वो इस पॉइंट पर मर्ज हो जाएगी, यानी उनका फोकल लेंथ क्या हो जाता है, कम हो जाता है। याद रखिएगा जब भी आपको शॉर्ट साइटनेस होती है वहां पे क्या प्रॉब्लम आती है कि जब हमारा फोकल लेंथ होता है, एफ का वैल्यू जो होता है वो डिक्रीज हो जाता है, वो कम हो जाता है क्योंकि लेंस मोटा हो जाता है। एट that time हमारे पास में जो इमेज है वो जो रेटिना पे बनना चाहिए था, हमारा इमेज कहाँ बनना चाहिए था, रेटिना पे बनना चाहिए था, बट रेटिना के पहले बन जाता है, इसीलिए इसे हम लोग बोलते हैं शॉर्ट साइटनेस, ठीक है। अब होता क्या है कि इसके पीछे और भी रीजन हो सकते हैं, जैसे कि आप लोग देख सकते हो excessive curvature of the cornea. हमारा जो कॉर्निया होता है उसका कर्वेचर जब बहुत ज्यादा बढ़ जाता है तब हम लोग बोल सकते हैं कि ये इशू हो सकता है, या लेंस की जब मोटाई है थोड़ी सी बोल सकते हैं बढ़ने के कारण, या कई बार हमारी जो आई बॉल्स होती है वो पीछे की ओर खसक जाए, तो इस रीजन से भी हमारा जो बेसिक रीजन है, डिफेक्ट है, ये आ जाता है। तो फिर इसका उपाय क्या है? तो मुझे एक बात बताइए, अगर आपके पास मान लीजिए आपका जो आई लेंस है वो थोड़ा मोटा हो गया है और वो रेटिना के पहले ही क्या कर रहा है, अपना इमेज फॉर्म कर रहा है, that means हमें कोई ऐसे ऐसे लेंस का नीड है जो कि क्या कर सके, इस इमेज को रेटिना पे फॉर्म कर सके। That means हमें कुछ ऐसा ऑब्जेक्ट चाहिए, ऐसा लेंस चाहिए जो आने वाली लाइट रे को पहले हमारे जो आई लेंस है उस पर फैला दे। तो फैली हुई लाइट रे जब आपके पास में आपके लेंस पे पड़ेगी तो ऑफ कोर्स वो रेटिना पे जाके क्या होगी, फोकस होगी एट that point. तो हम लोग क्या करते हैं, एक ऐसे लेंस का यूज करते हैं जो कि आने वाली लाइट रेस को डाइवर्ज कर दे। तो डाइवर्जिंग लेंस का यूज करेंगे, that is your concave lens. तो आने वाली जो लाइट रेज है आप लोगों की वो क्या करेगी, आने वाली लाइट रेज को आपका कॉनकेव लेंस जो होता है वो फैला देता है। और जब ये फैली हुई लाइट रेज है ना आपके आई लेंस के ऊपर पड़ती है, ये मान लीजिए आपका आई है, तो जब भी ये आई लेंस के ऊपर पड़ेगी तो क्या होगा, ये पहले ना मर्ज होते हुए अब सीधा जाके रेटिना पे मर्ज होगी और यहाँ पे हमारी जो इमेज है वो फॉर्म होगी। And that is the reason कि हम लोग क्या करते हैं, यूज करते हैं कॉनकेव लेंस। ठीक है, अब एक चीज तो मैंने आप लोगों को ये बता दी, एंड जो चीज मैंने आप लोगों को समझाई है that is कि it is a kind of defect in human eye due to which a person can see near objects clearly but he can not see the distant object clearly. और जो फार पॉइंट होता है वो इन्फिनिटी से आगे मतलब कम हो जाता है। यानी कि अगर आप लोग एक हेल्दी आईज के लिए फार पॉइंट की बात करते हो तो हमारा जो फार पॉइंट होता है वो किस पे होता है, वो एट इन्फिनिटी होता है, बट वो क्या हो जाता है, इन्फिनिटी से थोड़ा सा लेस हो जाता है, थोड़ा कम हो जाता है, थोड़ा पास में आ जाता है। That is the reason कि दूर की चीजें हमें दिखाई नहीं देती। ठीक है, चलिए, तो ये था आपके पास में आपका फार बेसिकली कि जो दूर की ऑब्जेक्ट नहीं दिखाई पड़ती है उसका करेक्शन कैसे करोगे। बट इसका जो पावर होगा वो कैसे निकालोगे, वो भी एक प्रॉब्लम है। अब लेंस का पावर कैसे निकालते हैं, it is totally based on your focal length, है ना। हमारा जो फोकल लेंथ होता है उस पे ये बेस्ड होता है। चलिए आप समझते हैं कि पावर कैसे निकालेंगे। तो पावर निकालने के लिए आपको सेम फॉर्मूला यूज करना है, P is equals to one by F से हम लोग पावर निकालेंगे। चूंकि हम सभी जानते हैं कि जो आपका ऑब्जेक्ट है, ठीक है, जो हमारा ऑब्जेक्ट है वो दूर की चीजों को नहीं देख पा रहा है, पास की चीजों को बहुत अच्छे से देख पा रहा है, तो हम क्या करते हैं, फोकल लेंथ निकालेंगे with the lens formula and power निकालेंगे विथ this formula. ठीक है, तो यहाँ पर आप लोग पावर निकाल सकते हो। पावर जो होगी वो आप लोगों की ऑलवेज कैसी होगी, निगेटिव होगी। एंड निगेटिव साइन जो होता है हमें रिप्रेजेंट करता है कि ये लेंस कौन सा है, कॉनकेव लेंस का यूज किया जा रहा है, है ना। नेगेटिव साइन हमें रिप्रेजेंट करता है कि हमारे पास में जो लेंस है वो कौन सा लेंस है, कॉनकेव लेंस होता है। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं आपके पास में। सो, इसके लिए जो हमारी ऑब्जेक्ट होती है एट इन्फिनिटी होती है, वी जो होती है वो इमेज डिस्टेंस होती है, आप उसको एक्स मान लेंगे। ठीक है, जो हमारी इमेज आई बॉल के कितने पास में बनी है that will be your image का डिस्टेंस। अगर आप उसको एक्स मानते हो तो फोकल लेंथ को आप कैलकुलेट कर सकते हो विद this formula. ठीक है, एंड इजीली आप लोग निकाल सकते हो, तो हमारे पास में वन बाई एफ को निकाल सकते हो आप लोग विथ दिस फॉर्मूला, जहाँ पे v क्या है, यू जो है वो इन्फिनिटी है, तो वन बाई इन्फिनिटी को हम लोग जनरली जीरो मान लेते हैं। तो आपके पास में ये इस तरीके से भी लिख सकते हो कि वन बाई इसको ऐसे कर लीजिए, v into u, u plus v and f will be u v by u plus v. तो इस फॉर्मूले से भी आप पावर निकाल सकते हो, ठीक है। So no doubt focal length निकाल के आप पावर को कैलकुलेट कर सकते हो। अब बात करते हैं आपके पास में जनरली जो इमेज फॉर्म होगी वो किस पॉइंट पे फॉर्म होगी। आने वाली जो इमेज होती है जब उसमें आप सामने लेंस लगा दोगे तो आने वाला जो ऑब्जेक्ट्स का लाइट रे होगा वो क्या करेगा, उसको फैला देगा। फैलाने के बाद एट that retina पे ये इमेज फॉर्म करता है, ठीक है। This is your myopia. चलिए अब बात करते हैं आपके पास में लॉन्ग साइटनेस। लॉन्ग साइटनेस क्या होता है भाई कि अब इसको पास का नहीं दिखाई पड़ता, ये पास का अंधा होता है। वो दूर का अंधा था, ये पास का अंधा होता है, ठीक है। नाम ही आपके पास में हाइपरमेट्रोपिया, तो हाइपरमेट्रोपिया में क्या होता है, पास का अंधा होता है इंसान, यानी कि पास की चीजें उसे दिखाई क्लियरली नहीं देती। तो फॉर this क्या होता है इसमें, it is a kind of defect in human eye due to which a person can see distant object but cannot see the nearest object, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो नियर पॉइंट होता है वो खिसक के आगे बढ़ जाता है। That means कि 25 सेंटीमीटर हमारे पास में नियर पॉइंट होता है, आंख से हेल्दी आईज की डिस्टेंस होती है नियर पॉइंट की, बट वो क्या होती है, वो आगे की ओर खसक जाती है, मतलब वो और पीछे की ओर, ठीक है। तो थर्टी, ट्वेंटी फाइव से वो थोड़ा सा और आगे की ओर बढ़ जाती है। तो उसको करेक्ट करने के लिए हम लोग क्या यूज करेंगे, कौन केव कॉन्वेक्स लेंस का यूज करेंगे। चलो अब जान लेते हैं कैसे, वन बाय वन। सबसे पहली चीज हमारे पास में कि ऐसा क्यों होता है, रीजन है decreasing in the power of eye lens, increase in the focal length of eye lens, ठीक है। शॉर्टनिंग ऑफ आई बॉल, कई बार क्या होता है हमारी जो आई बॉल होती है वो छोटी जाती है, ठीक है। जबकि हम लोगों ने देखा था यहाँ पर हमारी जो आई बॉल थी वो क्या जाती है, लॉन्गेशन, यानी कि आपके पास में जो आई बॉल होती है जब बढ़ी जाती है तब ये रीजन होता है। इसमें उल्टा होता है कि हमारी जब आई बॉल छोटी जाती है तब हमारे पास में ये डिफेक्ट जो है पैदा होता है। तो इसका मेन फंडा क्या होता है कि मान लो आपका ये लेंस है, ये आई लेंस है, ठीक है, तो आपका जो कई बार आई लेंस होता है ना वो पतला हो जाता है। दो रीजन हो सकते हैं कि या तो लेंस पतला हो जाए आई का, तो जब लेंस पतला होगा तो ऑब्वियसली बात है फोकल लेंथ इंक्रीज हो जाती है ना। पतले लेंस की फोकल लेंथ जो होती है वो कैसी होती है, बढ़ जाती है। That is the reason कि वो क्या करता है, पीछे की ओर अपने इमेजेस को फॉर्म करते हैं। तो जितना फोकल लेंथ बढ़ेगा उतना पीछे जो है ऑब्जेक्ट का क्या बनेगा, इमेज बनेगा। तो हमारा ये रेटिना है, ठीक है। अब रेटिना के ऊपर ऑब्जेक्ट नहीं बन रहा है, that means हम लोग क्या बोलेंगे, अगर आप लोगों के पास में आपकी रेटिना के ऊपर ऑब्जेक्ट का इमेज नहीं फॉर्म हो रहा है, वो पीछे हो रहा है, that is the reason इसको हम लोग बोलते हैं लॉन्ग साइटनेस, जिसमें आपकी फोकल लेंथ क्या हो जाती है, लॉन्ग हो जाती है, बढ़ जाती है, ठीक है। तो हमारी आई लेंस की फोकल लेंथ बढ़ने के कारण इसे बोलते हैं लॉन्ग साइटनेस। वहां पे फोकल लेंथ छोटी हो गई थी इसीलिए उसको बोलते हैं शॉर्ट साइटनेस, ठीक है। यहाँ पे इसको दूसरा नाम क्या बोलते हैं आपके पास में, हाइपर मेट्रोपिया, ठीक है। अब चलो ये जो चीज तो क्लियर सब लोगों को कि हमारे पास में हमें अब दूर की चीजें दिख रही है, बस पास की नहीं दिखाई पड़ रही है। That means हमारी फोकल लेंथ बढ़ गई। तो फोकल लेंथ को कम करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पे एक ऐसा लेंस जो है यूज करेंगे जो आने वाली लाइट रे को और क्या कर देगा, कन्वर्ज करेगा। तो आने वाली लाइट रे जब कन्वर्ज होगी तो यहाँ पे जो हमारा इमेज फॉर्म होगा वो रेटिना पे फॉर्म होगा। तो इस तरीके से हम लोग यूज करने वाले हैं। तो क्या करेंगे बच्चा, तो हाइपर मेट्रोपिया में जो आने वाली लाइट रेज होती है जनरली कहाँ पे मर्ज होती है, रेटिना के पीछे, इसीलिए इसको बोलते हैं लॉन्ग साइटनेस, ठीक है। करेक्शन के लिए क्या करेंगे हम लोग, हम लगाएंगे यहाँ पर कॉन्वेक्स लेंस, जो कि क्या करेगा, आने वाली लाइट रेज को कन्वर्ज करता है, एंड कन्वर्ज होने के बाद हमारी लाइट रे और कन्वर्ज हो जाएगी बाय the converging lens, है ना। वहां पे जरूरत थी डाइवर्जिंग लेंस की, यहाँ पे किसकी जरूरत है, कन्वर्जिंग लेंस की। तो हमें यूज करना है दो कन्वर्जिंग लेंस, जिससे क्या होगा, इमेज बनेगा रेटिना पर, ठीक है, that is. और फिर पावर कैसे निकालोगे, अगेन सेम सेम चीज बच्चा, हमारे पास में ऑब्जेक्ट की जो डिस्टेंस होती है वो माइनस ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर होती है for the normal eye, and image की जो डिस्टेंस होती है वो बेटा डिफेक्टिव डिस्टेंस होती है हमारी नियर पॉइंट की, ठीक है। सो लेंस फॉर्मूला जो होता है वो रिड्यूस हो जाता है। सो बेसिकली हम लोग बोल सकते हैं जो पावर होती है इसकी वो आप लोग वन बाई एफ से गिवन हो देंगे, एंड हमारे पास में ये होगी always positive, positive because of convex lens, ठीक है। चलो नेक्स्ट चीज जो आप लोगों को बताना है मन्ने, और वो है बेटा आपके पास में कि हमारा जो प्रेसबायोपिया है उसके बारे में, ठीक है। चलो तो presbyopia it is a kind of a defect in human eye which occurs due to the ageing. It happens due to the following reason: decreasing in flexibility of eye lens and gradual weakening of ciliary muscles. In this, a person may suffer from both myopia and hypermetropia. तो हमारे पास में प्रेसबायोपिया का प्रॉब्लम क्या होता है कि बच्चा हमारे पास में जो चीजें होती है ना धुंधली दिखाई देने लगती है। अगर मैं इसको अपनी भाषा में बोलूं तो ये धुंधली दिखाई देने लगती है आपके पास में प्रेसबायोपिया में, जहां पे दोनों डिफेक्ट आपकी आईज में होता है। कहने का मतलब क्या है मेरे पास में कि जस्ट एज्यूम करो कि मेरे पास में जो पास की चीजें रखी है, आई लेंस है मेरा, ठीक है, तो आई लेंस के पास में जो सिलियरी मसल्स होती है वो अपने साइज को चेंज नहीं कर पाती। तो साइज को चेंज नहीं कर पाएगी तो भाई हमको पता है कि अगर ऑब्जेक्ट पास में रखेगा तो उसका भी इमेज रेटिना पे नहीं बनेगा, ऑब्जेक्ट दूर रहेगा उसका भी इमेज रेटिना पे बनेगा क्या, नहीं बनेगा। तो उसको क्लियर करने के लिए हम लोग यूज करते हैं बाईफोकल लेंस का। किसका यूज करते हैं हम लोग, बाईफोकल लेंस का यूज करते हैं, जिससे हमारी जो इमेज होती है वो रेटिना पर बनती है। फिर आता है आपके पास में एस्टिग्मेटिज्म। ये जो डिफेक्ट होता है इसमें जनरली पर्सन जो होता है वो हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल लाइंस के बीच में थोड़ा कंफ्यूज हो जाता है, यस। और इसका रीजन भी होता है मल्टीपल इमेजेस फॉर्म होना। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर दो इमेज है, एक दिस एक दिस।
<coughs> इन दोनों ही इमेजेस में आप लोग देखो, जो हमारे पास में एस्टिग्मेटिज्म का जो मरीज होता है, जिसको आई में ये वाला डिफेक्ट होता है, वो क्या कर रहा है, उसको एक लाइन की जगह पे मल्टीपल दिखाई पड़ रही है, जबकि नॉर्मल विजन वाला जो बंदा है उसको एक एक लाइन सिंगल सिंगल दिख रही है, यहाँ पर उसको मल्टीपल वर्टिकल लाइंस दिख रही है। अगर आप लोग ध्यान से देखो मल्टीपल वर्टिकल लाइन वो देख सकता है। अगर आप लोगों को दिखाई पड़ रहा हो, यहाँ पे नंबर ऑफ लाइंस जो है वो इंक्रीज हो गई है। सेम चीज उसको वर्टिकल एंड हॉरिजॉन्टल में बहुत कंफ्यूजन होता है, he can not see clearly. ये जो डिफेक्ट होता है इसको बोलते हैं हम लोग <coughs> एस्टिग्मेटिज्म। नाउ इसको यू, इसका रीजन क्या होता है कि हमारे पास में आने वाली लाइट रे जो होती है ना, वो मल्टीपल क्या कर देती है, फोकल पॉइंट बना लेती है। यहाँ पर देखो आप लोग, मल्टीपल फोकल पॉइंट्स बनने के कारण हमारी जो आंखें होती है वो इमेजेस में भेद नहीं कर पाती, विभेद नहीं कर पाती, वो पहचान नहीं पाती है प्रॉब्लम कहाँ पर है। तो it is inability of eye in focusing objects in both horizontal and vertical lines clearly is called as astigmatism. It is a kind of defect in human eye due to which a person cannot see simultaneously horizontal and vertical lines both. Correction कैसे करते हैं? By cylindrical lens. Cylindrical lens मतलब कि जनरली हमारे पास में इस तरीके का लेंस होता है, वो इस तरीके का, एंड this lens जो होता है वो उसको क्या करता है, हेल्प करता है। ठीक है, चलिए अब एक और जो डिफेक्ट होता है जो कि बूढ़े बुजुर्गों में मोस्टली देखा जाता है, that is cataract. इसमें क्या होता है आपके पास में, इसमें हमारी आंखों की जो लेंस होती है, बोल सकते हो आप लोग कि जो पुपिल होती है उसके ऊपर एक धुंधला धुंधला सा कुछ प्रोटीन जो है वो इकट्ठा होने लगता है। ठीक है, तो due to the membrane growth over eye lens the eye lens become hazy और इवन ओपैक, तो ओपैक बनने लगती है। कहने का मतलब अगर आप लोग देखो एक नॉर्मल विजन है, ये हमारे पास में नॉर्मल आई है, ठीक है, तो एक नॉर्मल इंसान की जो आंखें होती है वो कुछ इस तरीके से दिखती है, ये उसकी पुपिल होगी, ये उसकी आइरिस है। ठीक है, तो अब आपके पास में ये आइरिस है, ये पुपिल है, ये ब्लैक कलर की दिखाई पड़ रही है, यहाँ से लाइट जो होता है वो एंटर करता है। लेकिन जब इस पुपिल के ऊपर हल्का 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 देखो आप लोग ध्यान से देखो, तो यहाँ पर एक हल्की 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 सी क्या जाती है, लेयर या मेम्ब्रेन इकट्ठा होने लगती है, एंड उसके कारण हमारे पास में जो विजन होता है वो हमें क्लियरली दिखाई नहीं पड़ता। और ऐसा होता है because हमारी आंखों के ऊपर एक समथिंग प्रो, कुछ प्रोटीन का जो लेयर होता है वो इकट्ठा होने लगता है। ठीक है, और इसके लिए, इसके कारण हमारे पास में हमें सर्जरी करवानी पड़ती है। यस, इसकी सर्जरी होती है, हमारी भाषा में इसको मोतियाबिंद बोलते हैं। मोतियाबिंद अक्सर लोग जानते हैं, तो मोतियाबिंद एक बीमारी ऐसी है जो कि बुजुर्गों में ज्यादा होती है, एंड फिर उसका ऑपरेशन करना ही एक इलाज होता है जहां पर इसको निकाला जाता है। ठीक है, it can be corrected by only surgery. ठीक है, चलिए अब बात करते हैं हमारे पास में कि जो आपका जिसको भी ये वाला प्रॉब्लम होता है, जहाँ पे आप बोलते हो कि यार कैटरैक्ट हो जाता है जिसको भी, उसका विजन देखो कैसा होता है, जिसको ये प्रॉब्लम होता है उसका विजन देखो, एक नॉर्मल विजन देखो, कितना डिफरेंस है। मतलब चीजें हमको ऑलरेडी धुंधली धुंधली दिखाई देती है। अब बात करते हैं बेटा आपका जो पार्ट टू था आपके human eye का, that was your prism. <clears throat> तो प्रिज्म क्या होता है? प्रिज्म हमारे पास में कुछ इस तरीके का शेप होता है, ठीक है। तो ये प्रिज्म, जैसे कि मेरे पास में प्रिज्म तो नहीं है, काइंड ऑफ प्रिज्म है, not a prism but this is kind of prism, actual में नॉट अ प्रिज्म, बट हाँ कि सेम अगर मैं यहाँ पर इसको इस तरीके से बना देती, इसकी चोटी निकाल देती तो it will be a prism. अगर मैं इसको थ्री डी वैल्यू, अगर इसको थ्री डी में इसको थोड़ा एक्सट्रैक्ट कर लेती, ऊपर और खींच लेती, तो it might be become a prism. तो प्रिज्म क्या होता क्या है, इसमें क्या डिफरेंस होता है? हमारे पास में दोनों ही कांच के बने होते हैं, एक ग्लास स्लैब और एक प्रिज्म, लेकिन दोनों का वर्किंग टोटली डिफरेंट होता है। और इसका रीजन होता है, हमारे पास में दो जो रेक्टेंगुलर शेप होते हैं वो एक पर्टिकुलर एंगल के ऊपर क्या होते हैं, इंक्लाइंड होते हैं। दो प्लेन हमारे पास में, कैसे प्लेन नहीं बोल सकते, दो हमारे पास में जो, इसको ऐसे समझो, दिस इज योर प्रिज्म। तो हमारे पास में क्या होता है, दो ऐसे ही same to same rectangular shape के हमारे जो स्लैब्स होते हैं उनको अगर आप ऐसे इंक्लाइंड कर दोगे ऑन अ पर्टिकुलर एंगल और बीच में आप सब कुछ भर दोगे तो ये प्रिज्म का क्या कर लेता है, फॉर्म ले लेता है। तो it is a glass prism, a five sided solid with triangular cross section area. It has two parallel triangular faces and three rectangular faces. यानी कि ये और इसके पीछे एक और ट्रायंगुलर शेप होता है, इसको मैं बनाऊं तो इस तरीके से बनेगा, ठीक है। तो it will be this rectangular, basically your triangle shape जो कि इस तरीके का है, and this will be your side, ठीक है। तो ये आपके पास में हो जाएगी आपकी रेक्टेंगुलर साइड। तो ये हमारे पास में होता है किसी भी प्रिज्म में, जो कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। मैं थ्री डी बनाने की कोशिश कर रही हूँ जो कि मुझसे बन नहीं पा रहा है, बट यस इस तरीके का आपका प्रिज्म होता है। सो, प्रिज्म को समझने के लिए हमें समझना पड़ेगा कि इसकी वन टू थ्री नीचे वाली साइड और दो बगल वाली साइड, तो इस तरीके से वन टू थ्री साइड्स इसकी रेक्टेंगुलर होती है एंड आमने सामने वाली जो साइड्स होती है वो कैसी होती है, ट्रायंगल शेप में होती है, ठीक है। तो इसे हम लोग क्या बोलते हैं, प्रिज्म बोलते हैं। तो प्रिज्म का काम होता है जनरली कि हमारे पास जो भी आने वाली लाइट रे होती है उसको वो फैला देता है, डाइवर्ज कर देता है, या फिर बोले तो व्हाइट लाइट को ये डिवाइड कर देता है इसके मेन लाइट में। चलो, तो a glass prism is a five-sided solid with a triangular cross section. It has a two parallel triangular faces and three rectangular faces that are inclined to each other at some suitable angle, which is called a angle of prism. इसे हम लोग क्या बोलते हैं, A, A for angle of prism होता है, ठीक है। चलिए अब थोड़ा समझते हैं कि प्रिज्म के अंदर जो मेन पॉइंट्स है जो कि हम लोग को पढ़ना है। तो आ, ये टॉपिक है आपके पास में लाइट का पार्ट टू। अभी तक के हम लोगों ने human eye पढ़ा, अब हम समझेंगे कि लाइट के जो फिनोमेना होते हैं उससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट बोल सकते हैं डेफिनेशंस है वो हम लोग जानेंगे। जिसमें से एक डेफिनेशन होती है डिस्पर्सन ऑफ लाइट, ठीक है। तो वो हम लोग समझेंगे जो कि इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इंपॉर्टेंट वहां से क्वेश्चन बनते हैं। और चलिए जान लेते हैं कि होता क्या है। तो बेसिकली हम लोग सबसे पहले जान रहे हैं प्रिज्म क्या होता है। It is a prism, it has two triangular bases and three rectangular.
Now angle of prism क्या होता है? Angle between two lateral faces. तो हमारे पास में है ना, आप प्रिज्म को देखोगे, अगर आप प्रिज्म का सामने का व्यू देखोगे, फ्रंट व्यू देखोगे, प्रिज्म आपको हमेशा ऐसा दिखाई पड़ेगा। अगर प्रिज्म का आप साइड व्यू देखोगे, आपको प्रिज्म जो होता है वो इस तरीके से दिखाई पड़ेगा। This is the side view, this is the front view, ठीक है। तो ये हमारे पास में क्या होता है, प्रिज्म का फ्रंट एंड साइड व्यूज आप लोग देख रहे हो। तो हमारे पास में जो भी दो साइड्स होते हैं उनके बीच में क्या होता है, एक एंगल बन जाता है। तो यहाँ पे दिस इज द एंगल, तो जिसको हम एंगल ऑफ प्रिज्म बोलते हैं, ठीक है। इसको ना मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करने की कोशिश करती हूँ। सो बेसिकली जैसे मैं आपको बताया कि मैं एक्सप्लेन करने की, तो समझो कि ये मेरे पास में कोई प्रिज्म का ऐसा शेप होता है, तो इन दोनों के बीच का जो एंगल है that is your angle of prism, ठीक है। अब ये एक इंपॉर्टेंट टर्म है, this is your angle of deviation. तो एंगल ऑफ डेविएशन को अगर आप समझना चाहते हो तो सबसे पहली चीज हमें समझना पड़ेगा डिस्पर्शन। हम लोग पहले डिस्पर्शन समझेंगे, फिर हम लोग समझेंगे एंगल ऑफ डेविएशन। इसको अंडरस्टैंड कैसे करते हैं, चलो हम आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो आप लोगों ने समझना है कि किसी भी प्रिज्म से जब भी कोई लाइट रे पास होती है तो वहां पे रिफ्रैक्शन होगा। इसमें किसी को डाउट है? I don't think so. तो ज-, अ, जैसे मान लो मेरे पास वाइट वाइट लाइट जो है वो क्या कर रही है, प्रिज्म की ए बी साइड से होकर के जा रही है। प्रिज्म का ये ए बी साइड है, तो प्रिज्म से होकर के मेरे पास में क्या हो रही है, एक वाइट लाइट जो है पास हो रही है। सो बेसिकली अगर मैं एक्चुअल लाइट रे का पाथ देखूं तो वो क्या होगा, वो कुछ इस प्रकार से होगा। This is my actual path of light ray. Yes, am I right? This is the actual path of light ray. Doubt? I don't think so. Now अब हमारे पास में क्या होता है कि जब ऑब्वियस सी बात है, this is the medium air, this is medium our like glass and this is medium again air. तीन मीडियम है, दो पर्टिकुलर हमारे पास में जो लेयर्स है, रेक्टेंगुलर शेप है, वो कैसे हुए हैं, एक पर्टिकुलर एंगल पे इंक्लाइंड हुए हैं, जिसको हम एंगल ऑफ प्रिज्म बोलते हैं। अगर यहाँ पे एंगल नहीं होता तो इस तरीके से आपका रिफ्रैक्शन भी नहीं होता। प्रिज्म का रिफ्रैक्शन थोड़ा सा डिफरेंट होता है नॉर्मल एक रेक्टेंगुलर शेप के ग्लास से। ग्लास स्लैब से जो प्रिज्म का रिफ्लेक्शन होता है, रिफ्रैक्शन होता है, वो टोटली डिफरेंट होता है। ग्लास स्लैब में लाइट रे इस तरीके से जाती है, ठीक है, और हमको पता है कि लाइट रे जो होती है वो आपके थोड़ा सा नॉर्मल की तरफ खसक जाएँगी एंड जब वापस से एयर में जाएगी तो हमें पता है हमारी लाइट रे जो होती है वो दूर की, दूर हो जाती है। तो दैट इज द एक्चुअल आपका जो लाइट रे का पाथ है। But what happen in this prism? Prism का क्या रूल होता है? प्रिज्म का रूल बहुत ही सिंपल सा होता है कि आपके पास में जो जाने वाली लाइट रे होती है वो एक्चुअल पाथ ये होता है उसका, ये वाला एक्चुअल पाथ है, this is the actual path. इसको मैं नाम दे देती हूँ एक्स एंड वाई, तो ठीक है, इसको मैं यहाँ पे इस पॉइंट को नाम दे रही हूँ मैं जी। अब होता क्या है कि जब आपके पास में light ray air to glass जाएँगी, हम सभी जानते हैं यहाँ पर कहीं नॉर्मल होगा हमारा, किस पॉइंट पर, इस पॉइंट पर हमारे पास कहीं नॉर्मल होगा, ठीक है।
हमारे पास में इस पॉइंट पर कहीं नॉर्मल होगा जिसको मैंने जी नाम दे दिया। अब नॉर्मल जिस पॉइंट पर है, हम सभी जानते हैं लाइट रे उस तरफ झुकेगी, तो नॉर्मल की तरफ ये मेरे पास में क्या है, नॉर्मल है, ठीक है। मैंने इसको नॉर्मल को क्या नाम दे दिया, इसको एन नाम दे देते हैं। This is the normal, normal N one, इसको मैंने एन वन नाम दिया। तो मुझे पता है कि लाइट रे का एक्चुअल पाथ ये है, तो ऑब्वियसली बात है नॉर्मल की तरफ हमारी लाइट रे झुकेगी। तो अगर मेरी लाइट रे इस रे से इस रास्ते से जा रही है तो लाइट रे जो है वो कहाँ झुकेगी, इस तरीके से झुकेगी। तो ये मेरे पास में क्या होती है, मेरी लाइट रे जो है वो झुकी, ठीक है। तो you can see clearly कि ये एक्चुअल पाथ था मेरा लाइट का, this is the actual path जो कि आप लोग यहाँ पर देख रहे हो, this is the actual path, ठीक है। बट लाइट जो है वो क्या होगी हमारी, सीधे न जाने की जगह वो थोड़ी सी नॉर्मल की तरफ झुक गई है। नाउ जब ये दूसरे नॉर्मल यानी कि N2 पे पहुंची, जो कि डेंसर टू रेयरर मीडियम था, ग्लास मेरा डेंसर मीडियम है, ये मेरा रेयर मीडियम है, तो क्या होगा यहाँ पर कि अब लाइट रे क्या होगी, नॉर्मल से दूर भागेगी। तो यहाँ से लाइट रे जो होती है वो इस तरीके से बाहर निकलेगी, ठीक है। तो ये मेरे लाइट का एक्चुअल पाथ होता है। ये क्या होता है, लाइट का एक्चुअल पाथ है जो कि आप लोग देख रहे हो किसी भी प्रिज्म के अंदर। तो this is the actual path in prism, ठीक है। इसको मैं नाम दे देती हूँ, कुछ नाम दे देते हैं हम लोग, उसको पी नाम दे देते हैं। तो अब आप लोग देखो लाइट का जो पाथ है वो क्या है, X N one N two and P, this is the path of our light ray. तो ये लाइट रे का पाथ होता है। तो यहाँ पर आप देखो कि हमारी एक्चुअल डायरेक्शन से लाइट रे कितना बेंड हुई है इन प्रिज्म। तो इसको अगर आप, ये जो आपकी एन टू पी है, ये जो हमारे पास में इसको नाम दे दीजिए आप, आ, कुछ नाम दे देते हैं हम लोग इसको, इसको नाम दे दिया हम लोगों ने स्मॉल क्यू, इस पॉइंट को, इसको नाम दे दिया हम लोगों ने, नाम थोड़े से अच्छे देते हैं, एम एन एन दे देते हैं ना, एम एन दे देते हैं, बेसिकली आपको एम एन समझ में आएगा। तो हम इसको नाम चेंज कर देते हैं, लेट्स पुट इस पॉइंट को हमने बोल दिया स्मॉल एम, इसको बोल दिया हम लोगों ने स्मॉल एन, ठीक है। इसमें किसी को इशू, तो लाइट रे का एक्चुअल पाथ क्या होगा हमारे पास में, एक्स एम एन पी, ठीक है, this is the actual path. So now what happens कि हमारे पास में जो लाइट का पाथ कितना चेंज हुआ है, तो हम लोग क्या करते हैं, जो हमारे पास में एन पी है, ये एन है ये पी है, तो हम क्या करते हैं पी से पीछे की ओर इसको क्या करेंगे, खींचेंगे। तो हम लोग पी को पीछे की ओर, पीछे की ओर, पीछे की ओर, पीछे की ओर, पीछे की ओर क्या करते हैं, पीछे की ओर खींचते हैं। तो हमें ना यहाँ पे एक्चुअल लाइन और आपकी जो बेंड लाइट होती है उन दोनों के बीच एक एंगल मिलता है कि कितने एंगल से हमारी लाइट रे जो है वो बाहर निकली है। तो that is called your angle of deviation. इसे हम लोग बोलते हैं डेल्टा से रिप्रेजेंट करते हैं, this is your angle of deviation, ठीक है। तो ये मेरे पास में डेल्टा से रिप्रेजेंट होता है, इसको हम लोग बोलते हैं angle of deviation, the angle between the incident deviation, ठीक है। तो ये होता है आपके पास में जब भी कोई एक लाइट रे प्रिज्म से पास होती है। Now refraction of light through a prism, जो कि मैं आपको पहले बता चुकी हूँ, this is our incident ray. तो you can see P E F आर एस हमारे पास में इंसिडेंट रे है और ये बाहर निकलती हुई इमरजेंट रे है। तो हमारे पास में एक्चुअल में लाइट रे का पाथ ये होता है, बट वो डाइवर्ज हो जाती है विद दिस एंगल। इसे हम लोग क्या बोलते हैं, एंगल ऑफ डेविएशन बोलते हैं। This angle is called angle of deviation, जो कि हमारे पास इमरजेंट लाइट रे और एक्चुअल लाइट रे के पाथ के बीच में जो एंगल बनता है, this is called your angle of deviation. ठीक है, तो ये आपसे एज अ टर्मिनोलॉजी या फिर एज अ डेफिनेशन एग्जाम में पूछ सकते हैं, तो आपको पता होना चाहिए। <clears throat> चलो आगे बढ़ते हैं फटाफट से। सो नाउ हमारा सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है dispersion of white light white light by a glass prism. अब होता क्या है कि हमारे पास में जब भी लाइट रे किसी प्रिज्म से गुजरती है होकर के, जैसे यहाँ पर भी आप लोग देख रहे हो कि प्रिज्म से लाइट रे जब गुजरती है तो वो हमेशा किसी न किसी तरीके से अपने मेन जो कलर्स होते हैं उसमें डिवाइड हो जाती है, यानी कि white light is a combination of seven main colours, ठीक है, जिनको हम विबग्योर के नाम से जानते हैं। तो refraction of light through a prism जब हम पढ़ेंगे तो हमको सबसे पहले समझना पड़ेगा कि लाइट जब किसी भी प्रिज्म से जाती है तो प्रिज्म में जाने के बाद वो अपने मेन जो लाइट्स होती है या मेन जो कलर्स होते हैं लाइट के उसमें डिवाइड हो जाती है, इसे हम लोग बोलते हैं डिस्पर्जन। तो the phenomena of splitting of white light into its seven constituent colors when it passes through a glass prism, it's called dispersion of white light. ठीक है, the various uh, colors seen are violet, indigo, blue, green, yellow, orange and red. So basically आपके पास में जो प्रिज्म होता है, प्रिज्म से मान लीजिए this is your prism, ठीक है, हमारे पास में व्हाइट लाइट रे जो है वो पास हुई, तो जो कलर्स होते हैं वो कुछ इस तरीके से डिवाइड हो जाते हैं। जैसे मान लीजिए this is your red colour, then नीचे जो होता है वो आपके पास में पर्पल कलर, मान लो ये ब्लू एंड पर्पल, ठीक है, थोड़ा सा और इस तरीके से जो है आपके पास में जो कलर है, ठीक है, वो डिवाइड हो जाते हैं, ठीक है, ओके। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये मेरे पास में सिर्फ थ्री थ्री सिक्स कलर्स है, इसमें बीच में एक इंडिगो मिसिंग है। मान लो कि ये आपका प्रिज्म बन गया, तो कितना बढ़िया सा रेनबो दिख रहा है यार, मैंने तो नोटिस ही नहीं किया, वेरी गुड रेनबो है ना। तो ये रेनबो फॉर्म हो जाता है बेसिकली। तो रेनबो कैसे बनता है, रेनबो भी सेम फिनोमेना पे बनता है, ठीक है। तो आपके पास में the sequence of colour remember as VIBGYOR. VIBGYOR जो होता है दैट इज अ सीक्वेंस जो कि आपके पास में कुछ इस तरीके से मिलता है। तो आप सब लोग देखो सबसे नीचे जो मिलता है that is your purple colour. सबसे नीचे आपको कौन सा मिलता है बेटा, सबसे सबसे पहले जो आपको नीचे मिलता है दैट इज योर बेसिकली हम बोल सकते हैं वायलेट कलर, ठीक है, पर्पल बोलना गलत होगा, इसको इसको बोलेंगे वायलेट, देन आपके पास में blue, then green, then yellow, फिर देन आपका ऑरेंज, फिर रेड। तो यहाँ पर आपको जो फॉर्म होता है, जो फॉर्मेशन होता है वो होता है विबग्योर, नीचे से ऊपर की तरफ, ठीक है। तो इसको आप ऐसे समझो कि हमारे पास में जो जाने वाली इंसिडेंट वाइट लाइट थी वो क्या हो गई, सेवन डिफरेंट डिफरेंट कलर्स में डिवाइड हो गई। सबसे नीचे होती है violet, then indigo, then blue, फिर देन ग्रीन, देन येलो, फिर ऑरेंज, फिर रेड। तो अब इसमें प्रॉब्लम क्या होता है, प्रॉब्लम हमारे पास में ऐसा हुआ कि जो लाइट रे होती है वो अपने मेन सेवन कलर्स में डिवाइड हो जाती है एंड सबसे नीचे ऑलवेज वायलेट कलर होता है, क्योंकि याद रखिएगा वायलेट कलर की जो वेवलेंथ होती है सबसे कम होती है, जितनी कम वेवलेंथ उतना ज्यादा डिस्पर्शन होता है। द नोट पॉइंट इज आपका जो डिस्पर्जन होता है वो कहीं ना कहीं वेवलेंथ के ऊपर डिपेंडेंट होता है। तो हम लोग बोल सकते हो dispersion of violet is more small wavelength. So हमारे पास में जब भी बात करें dispersion of violet colour is more because of less wavelength, जितनी कम आपकी क्या होती है वेवलेंथ होती है उतना ज्यादा आपके पास एंगल ऑफ डेविएशन मिलता है। अगर आप लोग मुझसे क्वेश्चन पूछो कि मैम सबसे ज्यादा एंगल ऑफ डेविएशन यानी सबसे ज्यादा जो प्रॉब्लम, सबसे ज्यादा जो डिफ्लेक्ट हुई है, जो लाइट हमारी सबसे ज्यादा जो सबसे ज्यादा क्या हुई है, झुकी हुई है नॉर्मल की तरफ, वो कौन सी होती है, बेस की तरफ वॉयलेट झुकती है, याद रखिएगा। तो हम लोग बोल सकते हैं angle of deviation for violet light is more than angle of deviation for red light. This is delta representing the angle of deviation. So now what you have to study is just this की हमारे पास में लाइट जो है रेड कलर की वो सबसे कम बिखरती है, मुड़ती है या अपने रास्ते को खोती है। अगर आप लोग देखो तो अगर मैं यहाँ पे एक्चुअल लाइट रे का पाथ बनाऊं तो आप लोग सभी देख सकते हो कि यहाँ पर angle of deviation for red colour, angle of deviation for yellow colour, for, uh, orange colour, for green colour, for blue, for, uh, indigo and for violet. तो यू कैन सी सबसे बड़ा जो एंगल आप लोग देख सकते हो that will be your actual में ये वाला एंगल। तो ये वाला एंगल जो होता है सबसे ज्यादा बड़ा होता है। This is your nothing but violet colour का डेविएशन जो कि बहुत ज्यादा है किससे, रेड वाले कलर से। एंड हमेशा स्क्रीन में आपको नीचे वॉयलेट कलर ही मिलेगा, यानी जो भी आपका प्रिज्म का बेस होता है बेस की तरफ हमेशा कौन सा कलर होगा आपका, वायलेट कलर ही होगा। ठीक है, चलो अब समझते हैं थोड़ा सा आगे। तो कंपोजिशन अब कुछ हमें कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशन समझनी है, that is composition of white light जो होता है वो सेवन कलर से मिलकर के बनता है बेसिकली। तो white light consist of seven colours, violet, indigo, blue, green, yellow, orange and red. ठीक है, अब यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट चीज है that is your monochromatic. Mono मतलब कि अकेली, ठीक है, तो एक आपकी एक ही वेवलेंथ वाली जो लाइट होती है उसको हम लोग बोलते हैं मोनोक्रोमेटिक। तो light consisting the Of single colour और a wavelength is called monochromatic light. Example sodium light, या हम लोग बोल सकते हैं ओनली रेड कलर्स लाइट। अगर मैं बोली आपके पास में रेड लाइट, that means आपके पास में इस लाइट की जो वेवलेंथ होती है उसकी बात कर रही हूँ मैं। अकेली एक लाइट है जिसके पास में पर्टिकुलर वेवलेंथ होती है। वेवलेंथ मतलब कि आप लोग जानते हो दिस, है ना। हमारे पास मान लीजिए ये लाइट लाइट वेव है तो हम सभी जानते हैं वेवलेंथ बिटवीन टू, ठीक है, जो हमारे पास में हाइस होते हैं उनके बीच की जो डिस्टेंस होती है that is your wavelength. जिसकी ज्यादा होती है वो कम एंगल ऑफ डेविएशन डालता है, जबकि जिसकी बहुत कम होती है, यानी अगर आपके पास में वेवलेंथ जो होती है वो काफी कम है, आप देख सकते हो ये मेरे पास में लेमडा फॉर वायलेट कलर है and this is lambda for red colour है, तो आप लोग देख सकते हो lambda for red R is बड़ा है जबकि लेमडा फॉर वायलेट is छोटा है। तो जो छोटा होता है वो बहुत ज्यादा उसका जो एंगल ऑफ डेविएशन है वो बढ़ जाता है, यानी इसको मोर डिस्पर्जन होगा। एंड जिसका जो आर का वैल्यू बेटा लेमडा आर का वैल्यू जो है जिसका ज्यादा है बेसिकली उसका कम क्या होगा, डेविएशन होता है, ठीक है। अब बात करते हैं पॉलीक्रोमेटिक लाइट। जब हमारे पास में दो का कॉम्बिनेशन होता है उसको बोलते हैं पॉलीक्रोमेटिक। तो basically light consist of more than two colours is of wavelength is called polychromatic light. Example white light. तो white light is the example of polychromatic light. अब बढ़ते हैं आगे। सो now Newton जी थे जिन्होंने ये वाला फिनोमेना डिस्कवर किया था। तो uh, जो हमारे पास में न्यूटन जी थे, न्यूटन जी ने सबसे इंपॉर्टेंट चीज हमें जो बताई थी that is कि लाइट जो है वो बेसिकली किसी भी प्रिज्म से गुजरने के बाद सेवन डिफरेंट कलर्स में डिवाइड हो जाता है, जिसे डिस्पर्शन बोलते हैं। एंड उन्होंने इसको प्रूफ किया था दूसरा सेम मटेरियल का प्रिज्म को उल्टा रख के। एक प्रिज्म है जिससे क्या हो रही है, लाइट रे जो है वो अपने सेवन कलर्स के अंदर बढ़ गई है, डिवाइड हो गई है। इन्होंने दूसरा लेंस रखा जो कि पूरा उल्टा है और इसको रखा इसके पैरेलल में। अब देखो इन दोनों की जो साइड है वो पैरेलल है एंड जब ऐसा किया गया तो आने वाली जो लाइट रे थी वो वापस से व्हाइट लाइट में जो है कन्वर्ट हो गई। मतलब एक लाइट आई, टूटी, बिखर गई और प्रिज्म को हमने उल्टा रख दिया। अब उल्टे लाइट जब पड़ी तो प्रिज्म के अंदर जाकर के वो क्या हो गई, एक हो गई। तो ये वाला जो फिनोमेना होता है that is the recombination of white light जो है, ठीक है। सो बेसिकली जब भी आपके जो मेन सेवन कलर्स यानी कि red, orange, yellow, green, blue, indigo and violet जब आपस में कंबाइन होते हैं तो वापस से हमें व्हाइट लाइट मिल जाता है। So Newton found that the when an inverted prism is placed in the path of the dispersed light, then after passing it through the prism, they recombine to form white light.
अब बात करते हैं फॉर्मेशन ऑफ रेनबो। तो इसी के ऊपर बेस्ड हम लोग समझेंगे फॉर्मेशन कैसे होता है रेनबो का, क्योंकि रेनबो का फॉर्मेशन बहुत इंपॉर्टेंट है एंड ये भी कहीं ना कहीं डिस्पर्शन ही होता है। तो लाइट रे जो होती है किसी भी, मान लीजिए मेरे पास में ये आसमान है और आसमान से बाद बरसती बादल की, बादल से बरसती पानी की बूंदें, this is your water droplets जो कि पानी की बूंदें होती है। This is your सन, यहाँ पे हमारे पास में कहीं सूरज भैया है, तो ये हमारे पास में सन, सूरज भैया, तो सूरज भैया से जो लाइट रे निकलती है, है ना, जो सन से निकलने वाली लाइट रे होती है, मान लीजिए वो ड्रॉपलेट से पड़ी, तो क्या होता है ना कि ड्रॉपलेट बिहेव करता है act like as a prism. ये क्या करता है, ये प्रिज्म की तरह एक्ट करने लगता है, ठीक है। तो अब ड्रॉपलेट्स के अंदर दो कंडीशन हो सकती है। मान लो ये आपके पास में वाटर ड्रॉपलेट है, ये मैंने ड्रॉपलेट को बड़ा कर दिया, तो जनरली वाटर ड्रॉपलेट जो होती है वो ऐसी होगी, या इसको हम बोलते हैं कि जब बहुत छोटी वाटर ड्रॉपलेट होती है तो वो बिल्कुल सरफेस टेंशन के कारण एक बिल्कुल बॉल जैसी होती है, या बोल सकते हो फुटबॉल की बॉल की तरह होती है, ठीक है, इस शेप में। तो अब जब लाइट किसी भी वाटर की ड्रॉपलेट से पास होगा तो दो कंडीशन होगी कि जो लाइट है वो या तो रिफ्रैक्ट होके सीधे बाहर निकल जाए। पहला कंडीशन क्या होगा कि लाइट आई और सीधा बाहर निकल गई, that is your सिर्फ रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट। यहाँ पर एक ही फिनोमेना लग रहा है इन this condition कि आपके पास में क्या हो रहा है, रिफ्रैक्शन हो रहा है और कुछ नहीं हो रहा है, ना ही डिस्पर्शन हो रहा है ना कुछ हो रहा है, यहाँ पर सिर्फ क्या हो रहा है, रिफ्रैक्शन हो रहा है, तब रेनबो फॉर्म नहीं होता है। बट हमारे पास में जब एक ऐसे एंगल से वाटर ड्रॉपलेट पर लाइट पड़े, एक ऐसा एंगल जहां पे आपकी जो होने वाला रिफ्रैक्शन है बेटा वो उसी मीडियम में हो जाए, मतलब समझने की कोशिश करना, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, मैंने बोला मान लीजिए this is your water droplet, मैंने कहा ऐसे एंगल से आपके पास में इस सरफेस पे या नॉर्मल, हमारे पास में नॉर्मल है, तो नॉर्मल की तरफ से लाइट जो है वो ऐसी गुजरे, ऐसी गुजरे कि वो पहला मीडियम, दूसरा मीडियम, तीसरे मीडियम में ना जाने की बजाय, वो जाना तो ऐसे चाहती थी लेकिन उसी मीडियम में क्या हो जाती है, पलट जाए। तो this is called total internal reflection. जब हमारे पास में लाइट क्या होती है, जैसे मान लीजिए मेरे पास में कोई मीडियम है, this is my first medium, this is my second medium, तो जब लाइट को हम ऐसे एंगल से इंसिडेंट करवाते हैं दूसरे मीडियम में कि लाइट उसी मीडियम से बाहर जाने की बजाय उसी मीडियम में क्या हो जाए, वापस से रिफ्रैक्ट हो जाए। समझो इस चीज को कि मीडियम में बाहर जाना चाहती थी लेकिन हमने क्या करा, एंगल में ऐसा चेंजेस किया ऐसा चेंजेस किया कि लाइट बाहर निकलने की जगह अगले मीडियम में, उसी मीडियम में क्या हो जाती है, वापस से रिफ्रैक्ट हो जाती है। इस फिनोमिना को बोलते हैं टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। इसको क्या बोलते हैं हम लोग, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। तो हम एक नॉर्मल से ऐसे एंगल पे लाइट रे को इंसिडेंट करते हैं जिससे लाइट रे बाहर पास ना होकर के, जैसे आप लोग देख सकते हो कि लाइट रे जो है वो बाहर पास ना होकर के हमारी लाइट जो है वो कैसी गई है, जो लाइट है वो इस तरीके से ना जाके वो उसी मीडियम में, आप देखो कि लाइट को हमने ऐसे इंसिडेंट एंगल से क्या करा है, नॉर्मल पे डाला है कि लाइट जो है दूसरे मीडियम में जाने के बाद बाहर ना निकल के उसी मीडियम में वापस से क्या हो जाए, रिफ्लेक्ट हो जाए। तो इसे हम लोग बोलते हैं टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। अंदर ही अंदर क्या हो जाता है, रिफ्लेक्ट हो जाता है। तो आपका जो रेनबो होता है, रेनबो के अंदर होता है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, जिसके कारण पहले होता है आपके पास में रिफ्रैक्शन। तो पहली चीज क्या होती है कि आपकी लाइट रे जो है उसमें क्या हुआ, रिफ्रैक्शन परफॉर्म हुआ। रिफ्रैक्शन परफॉर्म हुआ तो लाइट जो है वो पहले मीडियम से दूसरे मीडियम में घुसी, दूसरे मीडियम में जाने के बाद वो तीसरे मीडियम में ना जाते हुए उसी मीडियम में क्या हो गई है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्टेड हो गई है, जिसके कारण अब आपकी जो लाइट है वह वापस कैसे निकलेगी, इस तरीके से बाहर निकलती है। तो यहाँ पर हमारे पास में अब जब रेनबो फॉर्म होता है तो यहाँ पे तीन चीजें होती है। पहली, लाइट रे आई अपने मेन कलर्स में क्या होगी, डिवाइड हो जाएगी, एंड आफ्टर that हमारे पास में वो अपने मेन मूलभूत कलरों में या अपने मेन सेवन कलर्स के अंदर डिवाइड हो जाती है, that is your dispersion. ठीक है, तो नाउ आपके पास में क्या हुआ, रिफ्रैक्शन हुआ, दूसरा टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन हुआ, एंड थर्ड चीज is dispersion हुई हमारे पास में। ये तीन चीजें होती है जब रेनबो फॉर्म होता है। तो आप लोग देख सकते हो कि हमारे पास में ये क्या है, ये एक हमारे पास में वाटर का ड्रॉपलेट है। तो वाटर ड्रॉपलेट में सबसे पहली चीज लाइट हमारे पास में गई, अंदर क्या हुआ, रिफ्रैक्शन हुआ। तो यहाँ पे ये एक्ट लाइक अ प्रिज्म, ये क्या करती है, वाटर की droplet act like a prism करती है। तो नाउ यहाँ पे हमारी जो लाइट है वो क्या हो गई, सेवन डिफरेंट कलर्स के अंदर डिवाइड हो गई है। नाउ क्या हुआ है, यहीं पे आपके पास टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन हुआ, यानी लाइट रे पास ना होकर के उसी वाटर की ड्रॉपलेट के अंदर क्या हो गई है, टोटली रिफ्लेक्ट हो गई है। इसे हम लोग बोलते हैं, this phenomena is called total internal total internal reflection. And फिर यहाँ पर क्या हो गया है, डिस्पर्शन। ठीक है, तो इस तरीके से हम लोग बोल सकते हैं हमारे पास में कि तीन चीजें हुई है और हम लोगों ने नोटिस करा कौन सी कौन सी चीजें हुई है। पहली तो चीज हमारे पास में हुई है कि यहाँ पर यार डिस्पर्शन हुआ है, दूसरा रिफ्लेक्शन हुआ है और रिफ्रैक्शन हुआ है। तो ये तीन चीजें जो होती है वो एक साथ में परफॉर्म होती है, that is your actual refraction of light, dispersion of light, total internal reflection. तो जब भी रेनबो फॉर्म होता है तीन चीजें आप लोगों को लिखनी होगी। नाउ जो नेक्स्ट टॉपिक है that is atmospheric reflection, basically refraction. तो एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन में क्या होता है, चलिए बात कर लेते हैं। तो एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन होता है due to the different level of refractive index. हम सभी जानते हैं कि अर्थ के चारों तरफ एक बहुत बड़ा एटमॉस्फेयर है और हर एटमॉस्फेयर की different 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 layer होती है with different refractive index. Just assume कर लो N three, N four, N five हमारे पास में different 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 refractive index है। तो हम क्या कहते हैं कि यार रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अगर अलग है तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अलग होगा तो जो रिफ्रैक्शन होगा लाइट का वो भी डिफरेंटली होता है। तो पहली चीज मल्टीपल लेयर है हमारे अर्थ के ऊपर। दूसरी चीज सबका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हर लेयर का अलग होता है। तीसरी चीज टेम्परेचर अर्थ का बार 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 चेंज होता है, तो एयर जब पास होती है उसका भी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बदलता रहता है। तो ये जो फिनोमेना है बार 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 पूरे अर्थ के ऊपर रिपीट होते रहता है। That is the reason कि जब भी बाहर से कोई लाइट रे हमारे अर्थ के एटमॉस्फेयर में आती है तो लाइट रे जो होती है वो क्या करेगी, वो अर्थ के एटमॉस्फेयर में घुसने के बाद वो अलग-अलग डायरेक्शन में रिफ्रैक्ट होती है और जिसके कारण जो अर्थ पर ऑब्जर्वर होता है उसकी आँखों में डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शन में लाइट रे दिखाई पड़ती है, जिससे ये इमर्ज होकर के ट्विंकलिंग इफेक्ट दिखाता है। इसे हम लोग बोलते हैं ट्विंकलिंग इफेक्ट। सो बेसिकली जब भी लाइट रे जो एटमॉस्फेरिक लेयर से पास होती है तो वहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शन में रिफ्रैक्शन के कारण एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन होता है। So refraction of light caused by the earth's atmosphere is called atmospheric refraction. The physical condition of the refracting medium are not stationary. सबसे पहली चीज कि फिजिकल मीडियम हमारे अर्थ के ऊपर का वो स्टेशनरी नहीं है, वो चेंज होते रहता है। हम सभी जानते हैं कि जब कभी कहीं पे ओजोन की जो लेयर है बहुत मोटी है, कहीं पे पतली है, तो ये क्या है, चेंजेस बेसिकली। दूसरी चीज जो हमारे पास में वो क्या है कि some of the air layers are cold and act like at like a denser medium, whereas other layer of atmosphere are comparatively warm and act like a rarer medium. In the atmosphere, air layers are have different optical densities. So when the light rays passes through the air layers, so different optical densities, then refraction of light takes place. और जब रिफ्रैक्शन होता है तो वो भी डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शन में होता है, जिसके कारण स्टार्स जो होते हैं वो ट्विंकल करते हैं। तो अगर आप लोगों ने नोटिस करा होगा हमारे पास में जो स्टार्स होते हैं वो ट्विंकलिंग ट्विंकलिंग करते हैं ना, ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार। तो वो ट्विंकलिंग क्यों करते हैं? क्योंकि जब लाइट रे पास होता है, मान लीजिए मेरे पास में ये अर्थ है, ठीक है, मान लीजिए अर्थ है, ये डिफरेंट डिफरेंट लेयर होती है, तो मैंने आपको पहले भी बताया कि मान लीजिए मेरे पास में कोई स्टार है, तो स्टार से आने वाली जो लाइट रे होती है वो क्या करेगी, वो इस तरीके से बार बार डिफरेंट डिफरेंट लेयर में रिफ्रैक्ट होकर के ऑब्जर्वर तक पहुंचती है, जिसके कारण ऑब्जर्वर की आंख में ये ट्विंकलिंग ट्विंकलिंग दिखाई पड़ती है ना। इसीलिए हम लोग बोलते हैं कि स्टार्स जो होते हैं वो क्या करते हैं, ट्विंकल करते हैं। तो हम सभी लोगों ने नोटिस करा है कि जो बड़े-बड़े जो स्टार्स होते हैं जो बहुत दूरी पर है वो ट्विंकलिंग करते हुए दिखाई पड़ते हैं, ठीक है। बट हम बोल सकते हैं कि इसी के कारण same for the atmospheric refraction, जो स्टार का अपीयरेंस होता है वो भी चेंज होता है। जैसे मान लीजिए सन है, ठीक है, तो सन जो होगा वो जहां पर एक्चुअल पोजीशन है उससे हमेशा उठा हुआ या नीचे दबा हुआ ही आपको दिखाई पड़ेगा। तो it is due to the atmospheric refraction of star light. The temperature and density of different layers of atmosphere keeps varying, hence we have different medium. Distant star act as a point source of light. When the straight uh, या फिर हम लोग बोले या when the starlight enters the earth's atmosphere it undergoes refraction continuously. Due to changing refractive index from rarer to denser, it bends towards the normal. Due to this, the appearance of position of star is different from actual position. The star appear higher than its actual position. तो अगर आप लोग ध्यान से देखो, मान लीजिए मेरे पास में this is the actual position of star, हमारे पास में जो एक्चुअल पोजीशन होती है उससे हमेशा हमको ऊपर ही दिखाई पड़ता है। तो एक्चुअल पोजीशन ये है, बट स्टार की जो इमेज होती है वो कहाँ बनती है, या हमें आ, क्या लगता है कि हमारे पास स्टार कहाँ पर है, इस पोजीशन पे है। सेम चीज होती है, अगर आप लोगों ने नोटिस करा होगा कि हमारे पास में मान लीजिए ये पानी का ग्लास है, पानी के ग्लास में हम लोगों ने यहाँ पे सिक्का डाल के रखा हुआ है। तो जब हमारी जो आंखें होती है, जो हमारी आंखें ऑब्जर्व करती है कि सिक्का कहाँ पर है, तो आप लोगों ने नोटिस करा होगा कि सिक्का जो होता है वो एक्चुअल में हमें उठा हुआ दिखाई पड़ता है, ठीक है। हमें लगता है कि डिस्टेंस बहुत कम है, ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हमारे पास में जो रिफ्रैक्ट रिफ्रैक्शन होता है वो सिक्के को ऊपर की ओर उठा हुआ दिखाई, मतलब एक्चुअल पोजीशन से हमें सिक्का जो होता है वो हमेशा उठा हुआ दिखाई पड़ता है। रीजन होता है कि जब रिफ्रैक्शन हुआ तो हमारे पास में लाइट रे कहाँ पे मर्ज होती है, लाइट रे ऊपर की तरफ मर्ज होती है। That is the reason कि सिक्का हमें उठा हुआ दिखाई पड़ता है एंड हमें लगता है कि डिस्टेंस बहुत कम है, बट ऐसा होता है क्या? नहीं होता है। सेम हमारे पास में जो स्टार्स का अपीयरेंस होता है वो एक्चुअल पोजीशन से हमेशा ऊपर की तरफ उठा हुआ दिखाई पड़ता है, क्योंकि सिंपल सी बात है यार, बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट हमारे पास में एटमॉस्फेयर में क्या होता है, बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स है। जब हमारे पास में लाइट रे इंसिडेंट होगी, जब लाइट रे आती है तो हमेशा वो बैंड होती है, बैंड होती है, बैंड होती है और हमें कहीं और एक्चुअल पोजीशन दिखाई पड़ती है, ठीक है। फिर बात करते हैं why do stars twinkle, because हमारे पास में जो लाइट आता है अर्थ की सरफेस तक के वो ट्विंकल ट्विंकल करते हुए आता है, यानी कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स चेंज हुआ, लाइट का पाथ चेंज होगा, क्योंकि आपको पता है कि जब मीडियम चेंज होता है तो लाइट रे का पाथ भी या direction of light ray change होता है, और जब जब लाइट रे का डायरेक्शन चेंज होगा तब तब हमारे पास में जो अर्थ की सरफेस पर देखने वाला इंसान होगा उसको हमेशा तारे टिमटिमाते हुए दिखाई पड़ते हैं, ठीक है। बट अब एक क्वेश्चन है कि सिर्फ स्टार्स ही ट्विंकल करते हुए दिखाई पड़ते हैं, हमें कभी कोई प्लैनेट ट्विंकल करते हुए दिखाई नहीं पड़ता, इसके पीछे का रीजन क्यों होता है? तो वह सिंपल सी बात है, अगर मैं बात करती हूँ प्लैनेट्स की तो प्लैनेट्स बहुत पास में, अगर आप देखो हमारे जो आसपास के प्लैनेट्स होते हैं वो अर्थ से डिस्टेंस कम रखते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं सन की भी बात करूँ तो सूरज भी हमें ट्विंकल करते हुए दिखाई नहीं पड़ता क्योंकि वो बहुत नज़दीक है हमारे, तो लाइट रे प्रॉपर आती है, उसमें कोई रीजन नहीं है। सेम चीज़ मून की बात करूँ तो मून भी हमें ट्विंकलिंग करते हुए दिखाई नहीं पड़ता क्योंकि डिस्टेंस ज़्यादा नहीं है। ऐसे ही आपके पास में जो वेनस है वो भी आप लोगों को ट्विंकल करते हुए दिखाई नहीं पड़ता क्योंकि जो प्लैनेट्स होते हैं वो कैसे होते हैं, क्लोजर होते हैं अर्थ के, वो दूर नहीं होते, ठीक है। और वो ऑल्सो उनका खुद का लाइट सोर्स है क्या? नहीं, वो लाइट सोर्स खुद का नहीं रखते, लाइट सोर्स जो होता है किसी अदर स्टार का होता है और स्टार से रिफ्लेक्ट करते हैं वो लाइट को अर्थ की तरफ, and that is the reason कि हमको प्लैनेट भी कैसा लगता है कि यार स्टार तरह, स्टार की तरह है, यानी कि प्लैनेट्स का खुद का कोई लाइट होता है क्या? नहीं होता। नाउ जो हमें समझना है that is why the duration of the day becomes approximately 4 minute shorter if there is no atmosphere on the earth. ये जो क्वेश्चन है एग्जाम में कई बार कई बार पूछा जाता है, ठीक है। <clears throat> तो हम लोग इसको समझने की कोशिश करते हैं what is the actual reason behind it, ठीक है। चलो तो हम लोग जानने की कोशिश करते हैं कि what is the actual reason behind कि हमारे पास में जो अर्थ का डिस्टेंस होता है, ठीक है, जो हमारे पास में एक्चुअल जो बोल सकते हैं कि why the duration of the day become approximately 4 minute shorter if there is no atmosphere on earth. इसके पीछे का एक रीजन होता है and that is the reason कि sun is visible to us about 2 minutes before the actual sunrise and 2 minutes after the actual sunset. यानी कि मेरे पास में मान लीजिए 6 बजे या 7 बजे सनराइज होने का टाइम है, ठीक है, अगर सनराइज का टाइम है सेवन ओ क्लॉक तो हमको वो 6:58 पर ही सन विजिबल होने लगता है। समझो इस चीज को, हमको 6:58 पर ही सन विजिबल होता है, जबकि एक्चुअल सनराइज का टाइम कितना होता है सेवन ओ क्लॉक के ऊपर, ठीक है। एंड फिर हम लोग बात कर रहे हैं डूबने की, जब आपका जो, अ, सनसेट हो जाता है ना, तो जब सूरज डूबने लगता है तो हमें 2 मिनट एक्स्ट्रा और दिखाई पड़ता है। यानी कि मान लीजिए 6 बजे जो आपका सन है वो सेट हो रहा है, तो आपको छह बज के दो मिनट तक के सनसेट होते हुए दिखाई पड़ेगा। रीजन क्या होता है? रीजन ये 2 मिनट डूबने के टाइम एक्स्ट्रा बढ़ जाते हैं और जागने के पहले या सन के जो उदय होने के पहले के दो मिनट है वो इंक्रीज हो जाते हैं। तो दो और दो चार मिनट हमें क्या होता है एक्स्ट्रा मिलता है सन को देखने के। रीजन क्या होता है, क्योंकि सेम चीज है हमारे पास में, सन से आने वाली लाइट रेज एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन के कारण हमारी आंखों पे पड़ती है, तो सन की जो एक्चुअल पोजीशन होती है वो उससे शिफ्ट होता हुआ दिखाई पड़ता है, जैसे कि यहाँ पर। तो ये मान लीजिए हमारे पास में होराइजोन है, ठीक है, तो यहाँ पे इस पोजीशन पे मान लीजिए आप खड़े हो, this is you, जो कि आप खड़े हो यहाँ पर, एंड हम देख रहे हैं इस पोजीशन में। तो होता क्या है आपके पास में कि सन की एक्चुअल पोजीशन ये है, this is your sun and ये इसकी एक्चुअल पोजीशन पे है। ये हमारा atmosphere with different type of refractive index की लेयर, तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की लेयर डिफरेंटली होती है। तो जब हमारे पास में सन जो है वो अपनी लाइट रे को क्या करता है, अंदर की ओर डालता है, तो ऑफ कोर्स लाइट रे जो है वो क्या होगी, वो बैंड होना स्टार्ट करेंगी टुवर्ड्स द नॉर्मल। तो लाइट हल्की सी बैंड होती है, हल्की सी बैंड होने के बाद अगेन आपके पास ये पॉइंट आएगा, तो यहाँ पे लाइट सीधी ना जा करके फिर हल्की सी बैंड हुई, फिर इस पॉइंट पर जाकर के सीधी ना जाकर के फिर हल्की सी बैंड हुई, ठीक है, फिर यहाँ पे जाके सीधी ना जाके हल्की सी बैंड हुई, और इस तरीके से आपकी आंखों पे पड़ती है। तो ऐसा लगता है हमें कि सन जो है वो यहाँ पर है। हमें क्या लगता है ये बेटा, ये बोलती है परसीव्ड पोजीशन, तो ये आपकी सन की पोजीशन हमें लगती है, तो जो कि दो मिनट हमको एक्स्ट्रा दिखाई पड़ती है, that is the reason. Same ऐसा होता है सनसेट के टाइम पर, सेम ऐसा होता है सन जब डूब जाता है तब, दोनों ही पोजीशन में ऐसा होता है। नाउ जो इंपॉर्टेंट टर्म है that is जो स्कैटरिंग ऑफ लाइट। तो लाइट का एक और फिनोमेना है जहां पर क्या करता है वो स्कैटर हो जाता है। स्कैटर का मतलब क्या होता है, फैलना। अपनी भाषा में बोले तो सन जो होता है वो चारों डायरेक्शन में फैल जाता है, किसी भी डायरेक्शन में फैल जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं आपको बोलूं कि मेरे पास में scattering of light is a fascinating phenomena that occurs when light travels through a different medium and it is scattered by the particles of the medium और इरेगुलरिटीज। तो होता क्या है, जैसे मान लीजिए मेरे पास में ये लाइट रे है, ठीक है, ये मेरे पास में लाइट रे है जो कि जा रही है, जा रही है, और there are so many particles in medium, ठीक है, हमारे पास में बहुत सारे पार्टिकल्स हैं मीडियम के अंदर। तो समझो इस चीज को कि there are so many particles और टाइनी टाइनी पार्टिकल्स होता है। तो सन क्या है आपके पास में, लाइट सोर्स है। सन क्या है, लाइट सोर्स है। तो जब लाइट सोर्स से हमारे एटमॉस्फेयर के अंदर कोई लाइट आती है या जनरली आपके पास में लाइट रे के रास्ते में कोई ऐसे टाइनी टाइनी पार्टिकल्स आ जाते हैं जिसके कारण जो हमारे पास में लाइट रे होती है वो क्या कर जाती है, इस तरीके से हर डायरेक्शन में फैल जाती है। मान लो ये लाइट है तो लाइट क्या करती है, वो किसी भी डायरेक्शन में फैल जाती है। This phenomena is called scattering. ये लाइट रे जो है ना इस तरीके से फैल जाती है, that is called scattering of light, ठीक है। तो दिस, इसी के कारण से हमें आसमान जो होता है वो नीला दिखाई पड़ता है। तो आने वाली लाइट हमारे पास में इस तरीके से आ रही थी, बट लाइट के रास्ते में कोई छोटा सा पार्टिकल आया, बहुत छोटा सा टाइनी सा पार्टिकल आया, एंड उस टाइनी से पार्टिकल से टकराने के बाद लाइट का क्या हो गया है, वो अपने दस रास्तों में टूट गई है, मतलब वो दस डायरेक्शन में बिखर That is your scattering. And scattering of जो लाइट होती है अकॉर्डिंग टू रेलेस लॉ, तो हमारे पास में रेले करके एक साइंटिस्ट थे, इन्होंने एक लॉ दिया था कि जो लाइट रे स्कैटर्ड होती है वो डिपेंड करती है वेवलेंथ पर। तो scattering can be propose as lambda का इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, लैम्डा की पावर फोर का इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। That means हमारे पास में अगर मान लीजिए किसी लाइट की वेवलेंथ है तो वेवलेंथ की पावर फोर जो होता है इनवर्स, इनवर्स में, वो हमारे पास में स्कैटरिंग ऑफ, स्कैटरिंग ऑफ फिनोमेना। जैसे कि फॉर एग्जांपल मेरे पास में दो लाइट रे है जिसकी मैं बात करती हूँ, एक है मेरे पास में रेड लाइट, दूसरी मेरे पास में है वॉयलेट। दोनों ही लाइट रे का हम लोग बात कर रहे हैं। तो रेड लाइट की जो वेवलेंथ यानी कि लैम्डा का वैल्यू कैसा होता है, मोर होता है देन your violet. तो वॉयलेट का जो, अ, हम बोल सकते हैं वेवलेंथ होता है लेस होता है, ठीक है, एंड रेड का ज्यादा होता है। तो इन दिस पोजीशन हम लोग बोल सकते हैं कि जो रेड लाइट होती है उसका वेवलेंथ कैसा है, ज्यादा है, एंड हमारे पास जो वॉयलेट है उसका वेवलेंथ कम होता है। And with the Rayleigh's law of scattering हमारे पास में मान लीजिए कि अगर स्कैटरिंग हो रहा है, यहाँ पर मैं लिख देती हूँ स्कैटरिंग ऑफ लाइट, ठीक है, तो स्कैटरिंग ऑफ लाइट जो है वो बेसिकली किसके प्रोपोर्शनल है इनवर्सली, वो लैम्डा की पावर फोर के। अगर मैंने यहाँ पे लैम्डा की पावर are रखी है, मतलब लैम्डा ऑफ रेड लाइट, और मैंने उसको कंपैरिजन किया है विथ लैम्डा किसका, वॉयलेट रे का, मुझे बताइए किसका वैल्यू ज्यादा आएगा, मुझे बताइए स्कैटरिंग फिनोमेना किसका ज्यादा होगा, जिसकी वेवलेंथ ज्यादा होती है। मुझे एक बात बताइए, अगर नीचे की वैल्यू बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी, नीचे की वैल्यू अगर मैंने बोला आपके पास में जो डिनोमिनेटर की वैल्यू है वो इंक्रीज हो रही है, तो नॉमिनेटर हमारे पास में डिक्रीज हो जाता है, मतलब कि स्कैटरिंग क्या होगा यहाँ पे, फॉर रेड लाइट कम हो जाएगा, बट फॉर वायलेट लाइट जो हमारे पास में स्कैटरिंग फिनोमेना होगा ज्यादा, यानी वायलेट लाइट जो है वो ज्यादा स्कैटर्ड होगा rather than your red light. तो हम लोग बोलते हैं scattering of light decreases with the increasing of wavelength. तो जितनी ज्यादा वेवलेंथ होती है उतना कम स्कैटरिंग फिनोमेना जो है वो वर्क करता है। And that is the reason कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के पूरे स्पेक्ट्रम में हम लोग यूज करते हैं रेडियो वेव्स, ठीक है। बहुत सारे रीजन होते हैं, बहुत सारी चीजें होती है। चलिए, तो this is one more phenomena scattering of light का। तो आप कह सकते हो कि जो वायलेट ब्लू लाइट्स, लाइट्स होती है, जो आपकी इंडिगो लाइट्स होती है, जो कलर्स होते हैं, ये ज्यादा स्कैटर करते हैं। दैट इज द रीजन कि हमें स्काई जो है वो ब्लू अपीयर होता है, ठीक है। तो इसको बोलते हैं स्कैटरिंग ऑफ लाइट। तो आप देख सकते हो कि आने वाली लाइट रे जो होती है वो कैसी हो जाती है, स्कैटर, बिखर जाती है पूरी तरीके से। That is your scattering of light. And also जो ब्लू लाइट होता है ना, इसके इसी, इसी का रीजन है, ये हम लोग बोल सकते हैं स्काई is blue.
Why sky is blue? Because जो सन से निकलने वाली लाइट रे होती है, combination of seven light no doubt, तो हमारी जो रेड लाइट होती है ना, तो रेड लाइट जो होती है, yellow light, red light and आपकी जो नारंगी लाइट है, this one, ये जो लाइट्स होती है ये अर्थ की सरफेस पे पहुँच जाती है। ये मेरे पास में क्या है, अर्थ की सरफेस है, उस तक पहुँच जाती है। जबकि जो ब्लू लाइट होती है, या हम लोग बोलते हैं हमारे पास में जो हमारी पर्पल लाइट्स होती है, इंडिगो लाइट्स होती है, वो क्या हो जाती है, इस तरीके से फैल जाती है। That is the reason कि हमारे पास में जो आसमान होता है वो ब्लू अपीयर होता है। कैसा आसमान हमें ब्लू दिखाई देता है। रीजन क्या होता है कि जो ब्लू कलर की लाइट होती है, जो वायलेट लाइट होती है, जो पर्पल लाइट होती है, वो स्कैटर हो जाती है, ठीक है, वो आसमान में ही क्या हो जाती है, स्कैटर हो जाती है। And that is the reason कि हमें दोपहर में सन जो है वो कैसा दिखाई पड़ता है, सन का कलर येलो होता है। If you notice, दोपहर में सन येलो दिखाई पड़ता है क्योंकि हमारे पास में जो तीन कलर्स होते हैं, जैसा कि ग्रीन, येलो, नारंगी और लाल जो रंग होता है वो कैसे सन डायरेक्ट अर्थ की सरफेस पे आता है। जबकि जो ब्लू लाइट होता है, जो इंडिगो होता है, जो आपके पास में आ, आ, आपका वायलेट होता है, वो क्या करता है, वो स्कैटर जाता है। वो एटमॉस्फेयर में क्या हो जाता है, इस तरीके से स्कैटर हो जाता है। That is the reason कि हमारे पास में ब्लू लाइट के स्कैटरिंग के कारण, इस स्कैटरिंग फिनोमेना के कारण आसमान हमें कैसा ब्लू अपीयर होता है, ठीक है। तो इसके बाद में हमें जो पढ़ना है that is your Tyndall effect. Tyndall effect is so totally same. Tyndall effect भी यही बताता है हमारे पास में कि जो लाइट होता है, जब लाइट चलते रहता है तो लाइट के रास्ते में जब बहुत छोटे छोटे टाइनी टाइनी पार्टिकल्स आ जाते हैं तो वो क्या कर जाता है, वो बिखर जाता है और हमें लाइट का जो रास्ता होता है वो विजिबल होता है। That is your Tyndall effect. तो the earth atmosphere is heterogeneous mixture of Uh, so many minute particles. These particles include smoke, tiny water droplets, suspended particles of dust and molecules of air. बहुत सारी चीजें होती है, बहुत सारे पार्टिकल्स अवेलेबल है एटमॉस्फेयर में। And because of this, when a beam of light strikes such fine particles, the path of the beam become visible. The light reaches us after being reflected diffusely by this particle. The phenomena of scattering of light by colloidal particle gives rise to Tyndall effect. यानी कि जब भी आपके पास में लाइट किसी भी कोलाइडेड कोलाइड सॉल्यूशन से पास होता है तो लाइट का जो स्कैट बेसिकली बोल सकते हैं कि लाइट का जो पाथ होता है उसमें रिफ्लेक्शन या चेंजेस के कारण हमें लाइट का एक्चुअल पाथ विजिबल हो जाता है, है ना। लाइट का पाथ हमें कभी विजिबल नहीं होता, बट जब विजिबल होता है वो होता है because of Tyndall effect. This phenomena is seen when a fine beam particle sunlight enters a smoky filled room through a small hole. The scattering of light makes the particles visible. The Tyndall effect can also be observed when sunlight passes through the uh, canopy of a dense forest.
Here tiny water droplets in the mist scattered light. जैसे कि आप लोग देख सकते हो कि जो वाटर ड्रॉपलेट्स होती है ठंडी के दिनों में आप लोगों ने मोस्टली ऑब्जर्व किया होगा कि जब लाइट रे आती है तो आपको जो उसके पाथ, देखो ये एक्चुअल पाथ हमें दिखाई पड़ रहा है, this is visible path. तो ये पाथ विजिबल क्यों हो रहा है? क्योंकि बहुत सारे छोटे छोटे टाइनी टाइनी डस्ट पार्टिकल्स है, वाटर ड्रॉपलेट्स होते हैं, उससे गुजर के जब लाइट आपके नजरों में पड़ता है तो वहां पे हमें एक पाथ विजिबल होता है। क्यों? क्योंकि वहां पे टिंडल इफेक्ट क्या हुआ, एक्शन में आया। टिंडल इफेक्ट जिसमें जो कोलाइड सॉल्यूशन होता है, this is your colloid solution. Colloid solution में से जब भी लाइट रे पास होगा तो वहां पे उसका जो पाथ होता है वो विजिबल हो जाता है, that is the Tyndall effect. ठीक है, सेम चीज आप लोगों ने देखी होगी कि आसमान में भी कई बार बादलों से जब लाइट रे गुजरती है तो उसका पाथ एक्चुअल में हमें विजिबल होता है। वो विजिबिलिटी क्यों आ रही है? Because आपके जो बादल होते हैं उसमें बहुत सारे छोटे छोटे टाइनी वाटर ड्रॉपलेट्स होते हैं, जब उससे पास होती है लाइट तो वहां पर टिंडल इफेक्ट जो होता है वो वर्क करता है। ठीक है, then आपके पास में आता है बेटा colour of the clear sky is blue. तो अगर आप लोगों ने नोटिस करा होगा हमारे पास में, तो जो आसमान का रंग होता है वो ब्लू होता है because of scattering of violet light. तो वो लाइट ज्यादा क्या होती है, स्कैटर हो जाती है, जिसके कारण आसमान का कलर जो हो जाता है वो नीला हो जाता है, वो ब्लू कलर का दिखाई पड़ता है, जो आपकी हमारी अर्थ की सरफेस पे येलो लाइट जो है वो रीच करती है। ठीक है, एंड ब्लू लाइट जो होती है वो scattered by the gas molecules और एटम्स। ठीक है, that is the reason की colour of the clear sky is blue. Then आगे जो नेक्स्ट पॉइंट है जो कि आपको इसमें ध्यान रखना है, that is the colour of sun at sunrise also at sunset. तो जो सनसेट और सनराइज के टाइम पर कलर ऑफ सन होता है वो रेड होता है। तो होता क्या है, फिर अगेन सेम चीज हमारे पास में परफॉर्म होती है। ये आपकी अर्थ है, ठीक है, अगेन ये आपकी अर्थ है। हम सभी जानते हैं कि एटमॉस्फेयर में आपको जो ब्लू लाइट होता है वो स्कैटर हो जाता है। इसमें किसी को doubt? I don't think so किसी को प्रॉब्लम होगी। तो आपका जो सन है, मान लीजिए हमारे पास में सन है, तो सन से आने वाली जो लाइट रे होगी वो क्या करेगी, जब अर्थ की सरफेस पे आने की रहेगी तो यार ऑब्वियस ही बात है जिसकी वेवलेंथ ज्यादा वो स्कैटर्ड होगा ही नहीं। तो ओनली रेड लाइट जो होता है इसकी वेवलेंथ कैसी होती है, सबसे ज्यादा होती है। तो आपका जो अर्थ जो होता है ना उसकी होरिजोन पे बेसिकली हमें रेड लाइट दिखाई पड़ता है, और सन का जो शेप होता है, सन का जो कलर होता है हमें वो रेड विजिबल होता है। ठीक है, due to scattering phenomena. Scattering इसका कम होता है इसलिए हमें सनसेट हमेशा रेड दिखाई पड़ता है। ठीक है, सेम चीज तो आप लोग देख सकते हो कि जो आपके पास में sun near horizon is red, sun at afternoon is yellow. ठीक है, चलो तो this is your scattering phenomena. Totally हम लोगों ने जो पढ़ा है लाइट के दो फिनोमेना हम लोग को समझने थे, पहला human eye, दूसरा हमें समझना था कि कैसे हमें अदर चीजें दिखाई पड़ती, लाइक लाइट हमारा जो होता है वो सन का जो कलर होता है वो रेड क्यों अपीयर होता है। सेम चीज होती है जो रेड सिग्नल्स होते हैं ना, सिग्नल्स, सिग्नल्स में आप लोगों ने देखा होगा या डेंजर का जो कलर होता है ना, तो colour of danger is red.
Colour of danger is always red. इसके भी पीछे का रीजन सेम ही होता है कि रेड कलर की जो वेवलेंथ होती है वो दूर तक जा सकती है। फॉर एग्जाम्पल के लिए जैसे मान लो ठंड के दिनों में कोहरा होता है, तो कोहरे में अगर आप पर्पल लाइट, ब्लू लाइट या कोई और लाइट लेके जाओगे तो वो ना डायरेक्शन बना ही नहीं पाएगी। क्यों? क्योंकि ये बहुत तेजी से स्कैटर हो जाएगी। बट वहीं पर रेड लाइट जो होगी जब उसको आप चलाओगे तो वो दूर तक विजिबल होती है, क्योंकि वेवलेंथ ज्यादा है रेड लाइट की, जितनी ज्यादा वेवलेंथ वो दूर तक क्या होगी, विजिबल होगी। ठीक है, this is just it is okay. चलो तो ये था आपका आज का फंडा फिनोमेना जो कि हम लोगों ने कवर अप किया, scattering of light, and this is your chapter human eye and the colourful world. इसके अलावा जो भी क्वेश्चंस होंगे we will discuss in later. चलिए that's it for today, bye bye, tata, see ya, take care.